Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal Popli and जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पीछे यहाँ छपी हुई हैं कॉमर्स की तीनों देवियों की तस्वीर। ये हैं आपकी साक्षी मैम जो आपको इकोनॉमिक्स पढ़ाती हैं, ये मैं हूँ जो मैं आपको business studies पढ़ाती हूँ, और ये हैं आदिति मैम जो कि आपको अकाउंट्स पढ़ाती हैं। हम तीनों की तरफ से मैं बस ये बताना चाहती हूँ कि हमने अपने अपने रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट की सारी वीडियोस बना दी हैं जो कि चैनल पे अवेलेबल भी हैं, तो आप उनमें से अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं कभी भी उन वीडियोस को प्ले करके, ठीक है। चलो अब हम आते हैं काम की बात पे, that is इस पर्टिकुलर वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं। इसमें हम कुछ पढ़ेंगे नहीं, इसमें हम देखेंगे। क्या देखेंगे कि सीबीएसई ने Term 2 के लिए निकाला है एक सैंपल पेपर, और as expected it's a subjective paper. मतलब कुछ लोगों को ये था ना कि एमसीक्यू आएगा या सब्जेक्टिव आएगा क्योंकि कोविड के केसेस फिर से बढ़ रहे हैं, तो किस तरह से प्रिपेयर करना है। तो सीबीएसई ने उस उलझन को दूर करते हुए आप लोगों को बता दिया है कि सब्जेक्टिव पेपर रहने वाला है। मतलब अभी तक तो यही है, बाकी अब भगवान पे डिपेंड करता है कि आगे क्या होगा, राइट। तो यहाँ पे सैंपल पेपर आप देखेंगे Term 2 का एग्जाम 2021-22 के लिए, ठीक है। इस सैंपल पेपर में कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखी हुई हैं जिसके बारे में मैं आपको पहले ही बता देती हूँ ताकि आप अपना माइंडसेट उसी के बेसिस पे फॉर्म कीजिएगा और आपको पेपर भी ऐसे ही देना है। ओके, सो it says 40 number का आपका ये पेपर होगा, क्योंकि 40 नंबर का ऑलरेडी आपका पेपर हो चुका है टर्म 1 में एमसीक्यू फॉर्मेट में, और 20 नंबर का हमारा रहने वाला है प्रोजेक्ट। तो टोटल बाइफिकेशन कैसे होगी, 40 आपके टर्म 1 से लिए जाएंगे, 40 आपके Term 2 से लिए जाएंगे और 20 नंबर प्रोजेक्ट के होंगे। और project related video already out है, किसी ने नहीं देखी है या नहीं बनाया है प्लीज जाके देख लीजिए और अपना प्रोजेक्ट टाइमली बना दीजिए और स्कूल में सबमिट कर दीजिए। तो टर्म 1 हमारा हो चुका है, प्रोजेक्ट का हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं। Term 2 के रिगार्डिंग ये बोलते हैं कि 40 नंबर का पूरा पेपर रहेगा जो कि आपको फिनिश करना पड़ेगा 2 घंटे के अंदर अंदर। टर्म 1 में क्योंकि एमसीक्यू पैटर्न था तो उन्होंने टाइम ड्यूरेशन थोड़ी कम दी थी, but because this is subjective paper आपको लिख के आना है पूरा पूरा आंसर, तो यहाँ पे आपको 2 घंटे मिले हैं और सिर्फ और सिर्फ 12 क्वेश्चन है। सो 2 आवर्स 12 क्वेश्चंस ओनली। अब इन क्वेश्चंस में भी कुछ कुछ बाइफिकेशन है, वो मैं आपको बताती हूँ कैसे। This paper contains 4 questions of 2 marks, 4 questions of 2 marks, and then पहले मैं ये थोड़ा रब कर दूं ताकि थोड़ा क्लैरिटी रहे आप लोगों को। यस, फिर रहेंगे 4 क्वेश्चन ऑफ 3 मार्क्स, फिर रहेगा 4 क्वेश्चंस ऑफ 5 मार्क्स, और ऐसे टोटल 12 और 40। चार क्वेश्चन दो नंबर के, चार क्वेश्चन तीन नंबर के, चार क्वेश्चन पांच नंबर के, टोटल बारह क्वेश्चन है और टोटल चालीस मार्क्स का पेपर रहेगा। तो ये बाइफिकेशन है, इसको ध्यान से समझिएगा, क्योंकि ये समझना ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आप जब अपने पेपर की तैयारी कर रहे होंगे ना तो आप उसके अकॉर्डिंग पढ़ेंगे कि यार देखो या तो दो नंबर का क्वेश्चन आ सकता है या तीन नंबर का आ सकता है या पांच नंबर का आ सकता है, तो कंटेंट उतना ही प्रिपेयर करना। जिन टॉपिक्स में तुम्हें लगता है कि हाँ लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन हो सकते हैं तो पांच नंबर के अकॉर्डिंग कितना लिख के आना है, प्रैक्टिस जो करनी है घर पे डेली बेसिस पे बैठ के हर एक क्वेश्चन लिख के देना है, तो वो किस फॉर्मेट में रहेगा वो इसके बेसिस पे डिसाइड करिएगा, थोड़ा सा जज करिएगा। देखिए जो भी एग्जाम मतलब जो भी स्टूडेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव से पढ़ता है उसके नो डाउट एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं। यहाँ पे मैं स्पेसिफिकली एग्जाम पर्सपेक्टिव वाली चीज के बारे में बात कर रही हूँ। वैसे मैं हमेशा आपको बोलती हूँ कि नॉलेज गेन करो, ठीक है, लेकिन नॉलेज गेन करने के साथ साथ हमें मार्क्स भी तो अच्छे चाहिए ना। तो मार्क्स अच्छे कैसे आएंगे अगर हम पैटर्न्स को ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो ये हो गया पैटर्न। उसके बाद मैं आपको बता दूं दो मार्क्स वाले क्वेश्चन में वो आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन लिखेंगे जिसका आंसर आप तीस से पचास वर्ड्स में लिखेंगे। ये मैं रब कर देती हूँ एक बार। दो नंबर वाले क्वेश्चन में आपको तीस से पचास वर्ड्स की लिमिट दी हुई है। पचास से आप पचपन कर सकते हैं लेकिन अस्सी नब्बे नहीं कर सकते हैं। जितना वो आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं उतना ही लिखिएगा, स्टिक टू दैट लिमिट। हाँ थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है because exactly you know same amount तो कभी कभी पॉसिबल हो नहीं पाता, बट बहुत ज़्यादा ऊपर या बहुत ज़्यादा नीचे मत करिएगा। तीस वो बोला है वर्ड्स तो ये मत करिएगा कि दस वर्ड्स में लिख के आ रहे हो, वो फिर तुम्हें पूरे मार्क्स नहीं मिलेंगे। और तुम साठ अस्सी नब्बे वर्ड्स कर दोगे ना तब भी एग्जामिनर आपसे हो सकता है चिढ़ जाए, तो वो मत करिएगा, जितना लिमिट प्रोवाइडेड है उतना ही लिखिएगा। जो तीन नंबर के क्वेश्चंस हैं उसमें वो आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं पचास से अस्सी वर्ड्स की लिमिट, फिफ्टी टू एटी वर्ड्स की लिमिट। एंड जो पांच मार्क्स के क्वेश्चन है उसमें वो आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं एटी टू वन ट्वेंटी वर्ड्स की लिमिट, ठीक है। तो अब सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको उठाने हैं कुछ क्वेश्चंस, ठीक है, उसका आंसर लिख के देखना है और उसमें वर्ड काउंट करने हैं। वर्ड काउंट कैसे करोगे कि वन टू थ्री फोर, और ये जो इज और ये छोटे छोटे वर्ड्स होते हैं टू, इनको फिर भी तुम थोड़ा बहुत स्किप कर सकते हो, ठीक है। जो बड़े बड़े क्रूशियल वर्ड्स है ना उनको लेना। वर्ड लिमिट देखना, ये एक बार ज़रूर करके देखना मेरे हर एक स्टूडेंट को, उसका एक रीज़न है। देखिए इससे क्या होगा, आपको ये समझ में आएगा कि कितना वर्ड लिमिट कितने आपके पैराग्राफ मतलब कितना बड़े लाइंस में आ रहा है। फॉर से कुछ लोगों की राइटिंग बहुत बड़ी बड़ी होती है तो उनको आठ नौ दस लाइंस लिखनी पड़ जाते हैं। कुछ कुछ लोगों की राइटिंग बहुत छोटी होती है तो उनके तीन या चार लाइंस में ही पूरा आंसर कंप्लीट हो जाएगा according to this word limit.
तो अपने अकॉर्डिंग आप देखिएगा कि कितना पेज भर रहा है, अंदाज़ा लीजिएगा, क्योंकि पेपर में जब आप बैठे होंगे और आंसर लिख रहे होंगे वहाँ तो आप काउंट करके नहीं देख सकते ना, इतना टाइम नहीं होता आपके पास। तो आपको पहले से अंदाज़ा होना चाहिए कि 30 से 50 नंबर का, 50 वर्ड्स का जो मेरा क्वेश्चन होता है वो यूजुअली इतने स्पेस में आता है, या फिर 50 से 80 में जो होता है वो इतने स्पेस में आता है, या उससे ज़्यादा वाला इतने स्पेस में आता है। तो स्पेस का थोड़ा अंदाज़ा अपने आप को पहले लगा लेना चाहिए। और राइटिंग प्रैक्टिस तो मैंने बोला है हर एक बच्चा करेगा ही करेगा, क्योंकि सब्जेक्टिव में तब तक मार्क्स नहीं मिलते जब तक आप राइटिंग प्रैक्टिस अच्छे से ना करो। This question paper contains case source based questions also. ये बोल रहे हैं कि केस स्टडी पैटर्न से भी कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं कि आपको एक केस लॉ दे दिया जाएगा, केस स्टडी दे दी जाएगी, and then you will have to apply the concept और उसके अकॉर्डिंग आपको मतलब आंसर लिखना होगा, ठीक है। इसी के साथ साथ आपको ये भी बता दूँ दैट इसमें ओवरऑल तो कोई चॉइस नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि 10 क्वेश्चन दिए हुए हैं 8 अटेम्प्ट कर लो, नहीं, लेकिन इंटरनल चॉइस बिल्कुल है। इंटरनल चॉइस का मतलब होता है कि एक क्वेश्चन दिया हुआ है, उसके बगल में लिखा हुआ है और फिर दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, तो तुम्हें जो लगता है कि तुम्हारी पकड़ जिस क्वेश्चन पे अच्छी है तुम वो वाला अटेम्प्ट कर लेना। अगर तुम्हें लगता है फर्स्ट वाले पे है तो वो कर लो, नीचे वाले पे है तो वो कर लो, लेकिन ध्यान रखना जो भी क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हो उसके बारे में लिख देना पेपर में कि मैं ये वाला क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहा हूँ, मतलब मेंशन समथिंग जो कि उस क्वेश्चन को दर्शाती हो। ये नहीं कि तुमने डायरेक्टली आंसर 7 करके पूरा आंसर लिख दिया और सामने वाला ये सोच रहा है तुमने ऊपर वाला अटेम्प्ट किया या नीचे वाला अटेम्प्ट किया। तो ये चीज का थोड़ा सा ध्यान रखना। And at the same time ज्यादा वहां पे ना चालू बनने की जरूरत नहीं है कि दोनों क्वेश्चन आते तो दोनों लिख के जाऊंगा एग्जामिनर इंप्रेस हो जाएगा, कतई नहीं होगा। मतलब ऐसे एग्जामिनर, मतलब मैं नॉर्मल टीचर्स की मेंटालिटी बता रही हूँ, हम लोग इंप्रेस नहीं होते ऐसे you know extra बुद्धिजीवी लोगों से। हम लोग सोचते हैं कि भैया ज्यादा स्मार्टनेस दिखा रहा है, काटो इसके नंबर। सो इसलिए दो क्वेश्चन पूछे हुए हैं, इंटरनल चॉइस दी हुई है, तो एक ही अटेम्प्ट करना। With that why do you want to waste your time? 12 question है, 2 घंटे हैं बस, और तुम्हें अच्छा आंसर लिख के आना है। ये नहीं कि तुम्हें बस ऐसे ऐसे कुछ कुछ लिख के आना है, अच्छा आंसर लिखना है तो हर एक आंसर को सोच के अच्छे से ड्राफ्ट करके ही लिखना चाहोगे ना तुम, तो इसलिए जहां पे तुम्हारा टाइम सेव हो पा रहा है करो उसे, ठीक है। अब फाइनली Sample Paper के दर्शन कराए जाएं आप लोगों को। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा रहेगा शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, जो कि 2 नंबर का रहेगा। वैसे तो मैंने हर क्वेश्चन के बगल में मार्क्स मेंशन कर दिए हैं, ठीक है, और जब मैं आंसर आपको बता रही होंगी तो मैं ये भी बताऊंगी कि मार्किंग स्कीम किस तरीके से चलती है, मतलब आपको किस बेसिस पे कितने मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। सो फर्स्ट क्वेश्चन इसमें ये है, identify and explain the two sources of source of recruitment which cannot be used when the existing staff is either inefficient or does not fulfill the eligibility criteria of the jobs to be filled.
ओके, क्या पूछना चाह रहे हैं आपसे? पहले तो ये चैप्टर कौन, मतलब ये क्वेश्चन कौन से चैप्टर का है यही गेस कर लिया करो। ये है स्टाफिंग चैप्टर का, ठीक है। तो स्टाफिंग चैप्टर में हमने पढ़े थे sources of recruitment, remember internal external करके बहुत सारे अंदर उसके सोर्सेज पढ़े थे, वहीं से ये क्वेश्चन पूछा गया है। और ये आपसे पूछ रहे हैं कि सोर्सेज ऑफ रिक्रूटमेंट में दो कोई ऐसे सोर्स के नाम बताओ जो आप नहीं यूज कर सकते जब आपका ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टाफ जो होता है वो इनएफिशिएंट होता है। ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टाफ में से आप हायर नहीं कर सकते हो। ये किस तरफ अंदाजा दिला रहा है आपका? ये आपको इंटरनल सोर्स के बारे में बता रहा है। रिमेंबर रिक्रूटमेंट में इंटरनल सोर्स में मतलब ऑर्गेनाइजेशन के अंदर से ही हम वैकेंसीज फिल कर रहे हैं, एक्सटर्नल में हम बाहर से वैकेंसीज फिल करने के लिए लोग लेके आते हैं। तो इंटरनल वाले में हम यूजुअली क्या करते हैं, प्रमोशन या फिर ट्रांसफर करके वैकेंसी फिल करते हैं, और वही दोनों चीजें हम यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अब ये क्वेश्चन ना थोड़ा सा ट्रिकी था जो मुझे लगा फर्स्ट गो में, मतलब जब हम फर्स्ट टाइम ये क्वेश्चन पढ़ते हैं तो हमारे दिमाग में ऐसा आता है कि कौन से वाला नहीं लिख सकते, तो ये वाला तो लिख ही नहीं सकते, हमें दूसरे लिखने पड़ेंगे। लेकिन नहीं, वो आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो आपको पूछना चाह रहे हैं कि कौन से वाला सोर्स यहाँ यूज नहीं कर सकते, उस सोर्स के बारे में बताओ, नॉट द अदर वन, ठीक है। तो थोड़ा सा कंफ्यूजन अपना दूर रखना, क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से पढ़ना। क्वेश्चन जब लंबे होते हैं ना तो उनमें बहुत कुछ ऐसा हिडन रहता है, तो ध्यान से पढ़ के एनालाइज करके कि एग्जैक्टली क्या पूछना चाह रहे हैं, हम अपना आंसर लिखते हैं। इसका आंसर रहेगा इंटरनल सोर्स, और इंटरनल सोर्स में one is promotion, another one is transfer. Promotion का मतलब होता है कोई नीचे वाली पोस्ट में था, उससे बड़े वाले पोस्ट में जो था, इंसान था वो रिटायर हो गया, तो इसको वो वाली पोस्ट मिल जाएगी, तो वर्टिकल मूवमेंट हो जाएगी आपकी, वर्टिकल हायरार्की में आप क्या होंगे, आगे चले जाएंगे, ठीक है। This is called promotion. Transfer में क्या होता है, आप एक डिपार्टमेंट में काम कर रहे थे, उस डिपार्टमेंट में ओवर स्टाफिंग हो गई, दूसरे डिपार्टमेंट में अंडर स्टाफिंग थी, तो यहां से इंसान को उठा के इस वाले डिपार्टमेंट में पटक दिया, तो ये हॉरिजॉन्टल मूवमेंट हो गई। मतलब आपका ओहदा चेंज नहीं हुआ, आपको कोई बढ़िया पोस्ट नहीं मिली है, आपको वही सेम पोजीशन पे ही डिफरेंट डिपार्टमेंट में काम मिल गया। तो ये दोनों आपको यहाँ पे मेंशन करने हैं और यही दोनों चीजें हम यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते बिकॉज हमारा ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टाफ क्या है, इनएफिशिएंट है। अगर एफिशिएंट होता तो हम सोच सकते थे इन दोनों ऑप्शंस के बारे में, ठीक है। अब यहाँ था क्वेश्चन आइडेंटिफाई एंड एक्सप्लेन। देखिए यहाँ हमारा सैंपल पेपर को डिकोड करने का कोई मोटिव नहीं है कि भैया क्या क्वेश्चन पूछा है, क्या आंसर लिखेंगे हम। हम समझ रहे हैं एग्जैक्टली कि सैंपल पेपर में जो क्वेश्चंस आए हैं जब हम उसकी आंसरिंग करेंगे तो हमें किस तरीके से करनी है, क्योंकि देखिए सीबीएसई ने खुद क्वेश्चन भी दे दिए सैंपल पेपर के, खुद ही आंसर्स भी बता दिए, तो फिर इस वीडियो का तो कोई सेंस ही नहीं बनता था, क्योंकि क्वेश्चन और आंसर तुम्हें पहले से ही मिल गए हैं। सेंस ये है कि हमें ये समझना है कि कोई भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने से पहले या अटेम्प्ट करने का तरीका क्या होना चाहिए।
ठीक है, तो दो क्वेश्चन थे यहाँ पे, आइडेंटिफाई और एक्सप्लेन। तो यहाँ पे जो मार्किंग स्कीम होगी वो ऐसे होगी कि आधा मार्क्स आपको मिलेंगे किसके, आइडेंटिफाई करने के लिए कि तुम्हारा आंसर क्या होना चाहिए, और आधे मार्क्स तुम्हें मिलेंगे एक्सप्लेन करने के लिए। तो तुमने इंटरनल सोर्स जैसे ही पता लगा लिया, आधे नंबर तुम्हें वैसे ही मिल गए क्वेश्चन में, और फिर आधे तुम्हें मिल जाएंगे इसको एक्सप्लेन करने के लिए। तो दो नंबर का ये पूरा क्वेश्चन हो गया। अंडरस्टूड? अब चलो तुम आंसर देख लो। वैसे तो आंसर CBSE की साइट पे अवेलेबल है, but still if you want to take screenshot तो देख लो, तुम्हारी मेहनत थोड़ी कम हो जाएगी, कहाँ CBSE में ढूंढते फिरोगे, राइट। चलो सेकंड क्वेश्चन पे आ जाए। ओके, तो सेकंड क्वेश्चन है Mica limited is dealing in all types of cosmetic products. आप सब समझ गए होंगे कि कौन से उससे प्रेरणा ली गई है, ये किसकी तरह साउंड कर रहा है। हमारे स्लाइड वाले तो ऐसे कंफ्यूज हो गए थे कि इन्होंने उनकी इसकी जगह वही लिख दिया था जो साइट एक्चुअली चलती है कॉस्मेटिक, उसके लिए। सेल चल रही है बाय the way, वहां पे देखना हो तो कोई प्रोडक्ट देख सकते हैं। Mica Limited is dealing in all types of cosmetic products. It is enjoying increased demand for its product during the last few years. For the purpose of expansion, the company needs 100 crores as additional capital. The company decides to raise funds through equity shares. Chirag Kapoor, the finance manager of the company, recommended that the shares may be sold through issuing houses or brokers. Identify and explain the method recommended by Mr. Kapoor through which the company can raise additional funds for the expansion purpose. सबसे पहले तो ऐसे क्वेश्चंस को हम समझते हैं कि बोलना क्या चाह रहे हैं। This is case study based question, okay. तो ये बोल रहे हैं कि एक कंपनी है, ठीक है, जो अच्छा खासा काम कर रही है, डिमांड भी उसके प्रोडक्ट्स की बहुत अच्छी है। अब ये कंपनी 100 करोड़ क्या करना चाह रही है, रेज करना चाह रही है। मतलब इस कंपनी को और बड़ा बनना है तो ये एडिशनल कैपिटल रेज करना चाह रही है 100 करोड़, ठीक है। बहुत बड़ा फिगर है, बट ऐसी कंपनी इतने बड़े फिगर्स पे चलती है। तो इक्विटी से ये चाह रहे हैं कि भैया हम इक्विटी से पैसे जुगाड़े। इक्विटी आप सब समझते हैं ना, शेयर्स हम देते हैं पब्लिक को, पब्लिक शेयर्स खरीदती है और उसके बदले में हमें पैसे देती है, उसी के बारे में बात हो रही है। तो इस कंपनी का ना जो फाइनेंस मैनेजर है उसका नाम है चिराग कपूर, बहुत भारी भरकम नाम है। तो इन्होंने रेकमेंड किया है कि हम डायरेक्टली लोगों को शेयर्स ना देके हम देते हैं शेयर्स कुछ मिडलमैन्स को, मतलब हम कुछ ब्रोकर्स या फिर हमारे इशूइंग हाउसेस को शेयर्स दे देते हैं, डायरेक्ट पब्लिक के साथ लेन देन का चिक चिक नहीं रखते हैं, क्योंकि ज़्यादा हो जाएगा अपन को बहुत ज़्यादा तामझाम रह जाएगा, तो वो नहीं करते। हम डायरेक्टली शेयर्स इनको देंगे, आगे इनकी सरदर्दी है ये बेचे।
तो ये उन्होंने रेकमेंड किया है। ये पूरा तरीका लिखा हुआ है, इस क्वेश्चन में आंसर भी छुपा हुआ है, बस आपको कॉन्सेप्ट समझनी है किसके बारे में बात हो रही है। तो चिराग भाई साहब किस कॉन्सेप्ट के बारे में बात कर रहे हैं ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन समझ गए हो तुम कि भैया डायरेक्टली नहीं बेचना चाह रहे, मिडल मैन को बीच में लाना चाह रहे हैं, इक्विटी मिडल मैन के थ्रू आगे बिकवाना चाह रहे हैं। तो अब आप सोच के देखो इसमें ऐसे में क्या होता है, कौन सी कॉन्सेप्ट लगती है, सोचो जल्दी सोचो। And the answer is offer for sale. It says under this method, securities are not issued directly to the public but are offered for sale through intermediaries like issuing houses or stock brokers. Offer for sale में हम क्या करते हैं, डायरेक्टली पब्लिक को सिक्योरिटीज ना देके हम देते हैं कुछ मिडल मैन को सिक्योरिटीज, हम उन्हें बीच में इन्वॉल्व करते हैं और उसके थ्रू हम पूरा सामान आगे बिकवाते हैं। सो, पूरा का पूरा क्वेश्चन आंसर उसके अंदर ही हिडन था, बस हमें डिकोड करना था कि वो कॉन्सेप्ट का नाम क्या होता है। पूरे मार्क्स बस उसी के मिल जाएंगे आपको। अंडरस्टूड? चाहे तो स्क्रीनशॉट लीजिए, सेकंड क्वेश्चन था ये आपका, और ये भी कितने मार्क्स का था, अगेन ये भी दो नंबर का ही था। अभी स्टार्टिंग में चारों क्वेश्चन I guess दो दो नंबर के ही चलेंगे। थर्ड क्वेश्चन है अगेन टू मार्क्स, ये बोलता है explain the two concepts which are part of exercise which would reveal whether a company is understaffed, overstaffed और ऑप्टिमली स्टाफ्ड। मुझे इतना अच्छा लगता है ना, इतना अच्छा लगता है जब मैं आपको पढ़ाती हूँ और मैं आपको कुछ कीवर्ड्स बताती हूँ और बोलती हूँ इन कीवर्ड्स को याद रखना, यहीं से तुम्हें पूरी कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगी, और वो एक्चुअली वैसा आ जाता है पेपर में। यहाँ देखिए, मैं आपको अभी थोड़े दिन पहले ही वन शॉट दिया है मैंने आपको इस चैप्टर का, स्टाफिंग चैप्टर का, और मैंने वहां पे आपको कुछ कॉन्सेप्ट समझाई थी जहां पे मैंने आपको कीवर्ड्स में ये सारे वर्ड्स बताए थे, और देखो उसी कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आ गया। देख रहे हो तुम, मेरी बातों को हल्के में मत लिया करो, मतलब मैं मजाक मजाक में बोल देती हूँ बट इसका मतलब ये नहीं है हल्की बातें बोलती हूँ, कभी कभी भारी बातें भी निकलती हैं। सो आपको वो दोनों कॉन्सेप्ट्स को डिकोड करना है, बताइए, जिससे पता लगता है कोई भी डिपार्टमेंट ओवर स्टाफ्ड है, अंडर स्टाफ्ड है या ऑप्टिमली स्टाफ्ड है। कुछ पढ़ा था हमने, कुछ वर्क, हम्म, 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 हिंट है ये आपके लिए, जल्दी बताओ। एनीवेज आई गेस आप लोगों को आ गया होगा याद, मैं ये एक्सपेक्ट कर रही हूँ क्योंकि मैंने अभी पढ़ा है यार, ये मत करना कि नहीं याद आया प्लीज़। और अगर तुमने वन शॉट वाली वीडियोस नहीं देखी हैं प्लीज़ जाके पहले वो देखो, बहुत अच्छी वीडियोस बनाई है मैंने, बहुत एफर्ट्स लगे मेरे उसमें।
चलो, वर्कलोड एनालिसिस और वर्कफोर्स एनालिसिस, इन दोनों से ही हम पता लगाते हैं कि पूरी ऑर्गेनाइजेशन में काम कितना है और ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टाफ कितना है। काम कितना है टोटल, उसको करने के लिए लोग कितने लगेंगे और अभी फिलहाल कितने लोग अवेलेबल हैं। काम कितना है, लोग कितने लगेंगे और अभी फिलहाल कितने लोग प्रेजेंट हैं। इसको प्लस माइनस करोगे you will get your answer कि भैया इतने लोग लगेंगे, इतना सारा काम है और अभी फिलहाल इतने लोग हैं। तो उसके बेसिस पे you will guess कि अभी ज़्यादा लोग हो रहे हैं, मतलब ओवर स्टाफ्ड है, या फिर कम लोग हो रहे हैं तो अंडर स्टाफ्ड है, या जितने चाहिए तो उतने ही हैं, मतलब ऑप्टिमली स्टाफ्ड है। तो workload analysis and work force analysis, जो मैं आपको वन शॉट में बढ़ा रही थी ना, तो मैंने आपको बोला था ध्यान देना, ये दोनों अलग अलग वर्ड्स है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कभी कभी, तो ध्यान से अच्छे से पढ़ना। आगे आंसर डन है, देख लो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number four. It says measurement of a company's progress may involve calculation of certain ratios like gross profit ratio, net profit ratio and return on investment etc. at periodic intervals, or sorry, etc. at periodic intervals. Full stop. Identify the function of management involved in the above context. Also briefly explain the step in the process of identified function discussed above. क्या पूछ रहे हैं आपसे? ये बोल रहे हैं कि कंपनी की प्रोग्रेस को मेजर करना, उसमें बहुत सारे रेशियोज कैलकुलेट करते हैं। मतलब बेसिकली ये बोल रहे हैं कि हम जब कंपनी की प्रोग्रेस को इवैल्यूएट करने बैठते हैं, मेजर करने बैठते हैं, तो हम बहुत सारी अलग-अलग रेशियोज निकालते हैं, लाइक, uh, हमारी ग्रॉस प्रॉफिट रेशो या फिर नेट प्रॉफिट रेशो, ऐसी बहुत सारी रेशियोज निकलती हैं, आपने अकाउंट्स में पढ़ी भी होंगी। तो ऐसे सिनेरियो में आइडेंटिफाई करिए कि मैनेजमेंट का कौन से वाला फंक्शन यहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है, मतलब कौन से वाले फंक्शन का एग्जीक्यूशन हो रहा है। थोड़ा ना अगर आप कॉमन सेंस भी लगाओ ना, अगर आपको वैसे आंसर क्लिक नहीं कर रहा, सिर्फ कॉमन सेंस लगाना, तो देखो टर्म वन में हमारा प्लानिंग और ऑर्गेनाइजिंग ऑलरेडी जा चुका है। मतलब मैनेजमेंट के पाँच फंक्शंस होते हैं, planning, organising, staffing, directing and controlling, right. Management, sorry planning और ऑर्गेनाइजिंग हमारा फर्स्ट टर्म में वैसे ही जा चुका है। बच्चे हमारे तीन चैप्टर कौन कौन से? स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग। क्या स्टाफिंग में हम ऐसा कुछ कैलकुलेशन वाला काम करते हैं, मेजरमेंट वाला काम करते हैं? नहीं करते। डायरेक्टिंग में हम मेजरमेंट वाला काम करते हैं? नहीं, उसमें तो मोटिवेशन, लीडरशिप, कम्युनिकेशन, डायरेक्शन ये सब चलता है। तो बचा क्या?
क्या बच्चा? और कंट्रोलिंग में हम अक्सर अक्सर जब भी कंट्रोलिंग के बारे में बात करते हैं, हम मेजरमेंट की बात जरूर करते हैं। कंट्रोलिंग वही तो होता है कि यार जो भी आपने अभी तक किया है उसको मेजर करो अच्छे से और फिर उसको स्टैंडर्ड के साथ मैच करो, क्या डेविएशन आ रही है वो फाइंड करो। यही करते हैं ना हम उसमें, बस वही तो करना है यहाँ पे। यहाँ वही कर रहे हैं हम कि कंपनी की प्रोग्रेस को मेजर कर रहे हैं। तो आंसर क्या आएगा इसका? आंसर आएगा इसका कंट्रोलिंग। कंट्रोलिंग में भी कौन से वाला पोर्शन है? मेजरमेंट ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस। हमने एक्चुअली कितना किया है वो मेजर कर रहे हैं हम। कंट्रोलिंग में बहुत सारे स्टेप्स होते हैं ना कि आप पहले देखते हो क्या प्रोग्रेस रही है तुम्हारी, उसके बाद तुम तुम्हारे स्टैंडर्ड्स क्या थे, फिर उसको उसके साथ मैच करते हो, डेविएशन फाउंड करते हो, डेविएशन फाउंड करने के बाद उसको तुम इम्प्रूव करने की कोशिश करते हो, सारा तामझाम करते हो, राइट। तो बस वही है कि यहाँ पे आप इनिशियल कंट्रोलिंग का वो स्टेप कर रहे हो कि मेजरमेंट कर रहे हो अपनी एक्चुअल परफॉर्मेंस को, आपने क्या कमाया है अभी तक, क्या काम किया है, किस तरह से परफॉर्म किया है, ठीक है। तो this will be your answer. Okay, फिर है क्वेश्चन नंबर फाइव और ये बोलता है mister Pawan Kumar, the CEO of an e commerce startup which was facing the problem of huge employee turnover, decided to hold a meeting with the managers to discuss the issue. While addressing the managers in the meeting, he advised them to take certain measures which focus on psychological, social and emotional factors. In order to motivate employees, explain any two such measures discussed by him when he suggested that the job should be made interesting so that the job itself becomes a source of motivation. Employees should be congratulated for their good performance. Also, stability regarding future income and work should be provided to employees in order to develop a positive attitude among the subordinates. ये है आपका तीन मार्क्स का क्वेश्चन। रिमेंबर तीन मार्क्स में कितना लिखना था? पचास से अस्सी वर्ड्स का लिमिट दिया हुआ था, उतना लिखना है। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपको ये बता दूं, it's a case study, मतलब केस बेस्ड क्वेश्चन है, तो इसमें पूरे इसको डिकोड करना है हमें, बट उसके लिए हमें सबसे पहले इसको समझना पड़ेगा बोलना क्या चाह रहे हैं। देखो, मिस्टर पवन कुमार कोई कंपनी के सीईओ हैं। अच्छा, कोई मुझसे उस दिन पूछ रहा था सीईओ कैसे बना जाता है। बेटा ऐसे ही नहीं बना जाता, बहुत कुछ करना पड़ता है उसके लिए, लेकिन कोई प्रोफेशनल डिग्री भी नहीं होती है at the same time. Anyways, mister Pawan Kumar CEO हैं एक ई कॉमर्स स्टार्टअप के। बहुत बढ़िया, ई कॉमर्स तो आजकल बहुत चल रहा है। Which was facing the problem of huge employee turnover. Okay, what's employee turnover? It's basically लोग आ रहे जा रहे हैं, आ रहे हैं जा रहे हैं, कोई रुक ही नहीं रहा है, तो इसको बोलते हैं एम्प्लॉय टर्नओवर। जब एम्प्लॉयज रुकना पसंद नहीं करते एक ऑर्गेनाइजेशन में, ज्वाइन करते हैं after a while they leave, join करते हैं आफ्टर अ वाइल दे लीव, ऐसा।
तो ये कंपनी बेसिकली फेस कर रही थी ये प्रॉब्लम एम्प्लॉय टर्नओवर की। Decided to hold a meeting with the managers to discuss the issue. अब इन सब भाई साहब को समझ में आया, सीईओ भाई साहब को, कि भैया एम्प्लॉय टर्नओवर तो बहुत ज़्यादा हो रहा है, हमें कुछ ना कुछ करके तो रोकना चाहिए इस चीज़ को। तो मैनेजर्स के साथ बैठ के उसने एक मीटिंग करी। While addressing the managers in the meeting, he advised them to take certain measures which focus on psychological, social and emotional factors. Meeting में उन्होंने एडवाइस किया कि हमें ना लोगों के साइकोलॉजिकल, सोशल और इमोशनल फैक्टर्स पे थोड़ा सा काम करना बनता है। Explain any two such measures. Now यहाँ से आपके लिए क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है कि आपको एक्सप्लेन करना है any two such measures discussed by him when he suggested that job should be made interesting so that the job itself becomes a source of motivation. Job अपने आप में ही इंटरेस्टिंग बन जाए, एक सोर्स ऑफ मोटिवेशन बन जाए। मतलब किसी इंसान को ऐसा काम दो कि उसको काम में ही मजा आने लग जाए। जैसे कल मैं अपने दोस्तों के साथ आउटिंग पे थी तो मैंने उनको एक चीज़ बताई, मतलब one of my friend was asking me like कैसा लग रहा है तुम्हें पढ़ा के, मतलब क्या फीलिंग है स्पेशली एमबी में पढ़ा के। तो I was telling her this only कि मैं कुछ भी काम करती हूँ ना, मतलब दिन में मेरा कैसा भी मूड होता है, कुछ भी होता है, एक बार when I am in my cabin, I am in my studio and I am recording lectures for my students, पता नहीं अचानक से आ ही जाती है वो एनर्जी, मूड वूड सब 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 अपने आप ठीक हो जाता है, मतलब कुछ ऐसा you know distraction नहीं रहता, मैं एंजॉय करती हूँ और जितना मैं रिकॉर्ड करूँ उतना मुझे मजा आता है। तो this is what कि जब आपको जॉब जॉब जैसा ना लगे, वो अपने आप में आपको लगे और करो और करो और करो, और अपने आप मोटिवेशन आती रहे आपके अंदर, वो वाली चीज़। तो ये भाई साहब भी वही चाह रहे हैं, सीईओ भाई साहब, कि भैया मोटिवेशन वाली चीज़ लोगों में आए खुद से जब वो काम कर रहे हो। तो काम को ऐसे कैसे बनाएं हम, सोचो, हमें काम को ऐसा बनाना है कि लोग काम करके मजे कर रहे हो, मतलब और अचीव करने के बारे में सोच रहे हो। Then employ should be congratulated for good performance. जब भी कोई एम्प्लॉय कुछ बढ़िया करता है तो उसे कॉन्ग्रेचुलेट करो, प्रेज करो उसकी उसकी you know अच्छे डीड्स के लिए। Also stability regarding future income, plus उनको स्टेबिलिटी दो कि भैया हम तुम्हें कभी नहीं निकालेंगे, ऐसे कभी नहीं होगा कि हमारे पास फंड्स की कमी होगी और हमने तुम्हें गेट आउट बोल दिया, ऐसा कभी नहीं होगा, तुम्हें स्टेबिलिटी मिलेगी। And work should be provided to employees in order to develop a positive attitude among the subordinates. और काम एम्प्लॉयज को दिया जाएगा ताकि उनके अंदर पॉजिटिव एटीट्यूड आए। तो मतलब सीईओ भाई साहब के कुछ सजेशंस हैं जिसमें वो बेसिकली बोल रहे हैं कि काम उस नेचर का बना दो कि लोग एंजॉय करें। विद that जब भी वो काम अच्छा करते हैं उन्हें कंग्रेचुलेट करो। विद that उनको इस नेचर का काम दो कि वो मोटिवेटेड रहें, वह उनके अंदर एक पॉजिटिव एटीट्यूड डेवलप हो, प्लस उनको स्टेबिलिटी आए, इनकम की स्टेबिलिटी रहे कि फ्यूचर में भी इनकम बनी रहेगी। जैसे कि रिटायर मैंने आंसर बोल दिया क्या? Sorry sorry sorry, ignore it, ठीक है। बट आप खुद सोचोगे, हिंट तो हमें मिल चुका है, इसके अलावा और क्या हो सकता है, ठीक है। सो, ये हो गया हमारा पूरा क्वेश्चन। अब आपको बताना है कि कौन-कौन से ऐसे ऑप्शन हो सकते हैं जिससे सीईओ भाई साहब एम्प्लॉय टर्नओवर की प्रॉब्लम को रिड्यूस कर सकते हैं। अगेन तीन नंबर का क्वेश्चन है, आधे मार्क्स होंगे तुम्हें आइडेंटिफाई करने के लिए आंसर क्या हो सकता है और उसके बाद उसके एक्सप्लेनेशन के लिए। एंड आंसर दिखा दूं फिर, आंसर है इसका नॉन मॉनेटरी इंसेंटिव्स। कोई भी नॉन मॉनेटरी, मतलब यहाँ पे ये बोल रहे हैं, इन्होंने जितना भी फोकस किया, इन्होंने जितने भी पॉइंट्स बोले, कहीं इन्होंने ये मेंशन किया कि हमें उन्हें इनकम ज़्यादा अच्छी देनी चाहिए, एक्स्ट्रा इनकम देनी चाहिए, नहीं। ज़्यादातर टाइम उन्होंने ये बोला कि जॉब को बेहतरीन बनाओ, पॉजिटिव एटीट्यूड लाओ, मोटिवेशन लाओ, ये लाओ वो लाओ। तो इसमें हम नॉन मॉनेटरी इंसेंटिव से काम चला सकते हैं। फर्स्ट इज जॉब एनरिचमेंट, मतलब काम बहुत अच्छा दो ताकि उनकी खुद की करियर ग्रोथ हो, मतलब ऐसा इंटेंस काम दो उनको, ऐसा ना लगे बोरिंग काम करें। जब ना कोई काम हमें आता है ना, बार बार हमें वही करने के लिए मिले ना, तो हमें बोरिंग लगने लग जाता है। लेकिन जब कोई काम हमें नहीं आता है और हमें वो काम मिल जाए तो हम सोचते हैं कि यार कैसे करें, क्या करें, मतलब बहुत सारे ऑप्शंस ढूंढते हैं, तो वो काम कभी भी हमारे लिए बोरिंग नहीं बनता है। ये कभी भी आजमा के देखना तुम अपनी लाइफ में भी। तो जॉब एनरिचमेंट मतलब इस नेचर का काम दो कि वो एक्सप्लोर करे जितना हो पाए और उससे उनकी पर्सनल ग्रोथ भी होगी क्योंकि वो नई चीजें सीखेंगे। सेकेंड, एम्प्लॉय रिकग्निशन प्रोग्राम, मतलब एम्प्लॉयज को रिकग्नाइज करो, जब भी वो बढ़िया काम करते हैं उनको अप्रिसिएशन दो। जैसे डोमिनोज वाले क्या करते हैं, employee of the week, employee of the month का अवार्ड देते हैं। वो बहुत बेसिक चीज होती है, लेकिन जब उनकी फोटो तस्वीर छप जाती है एक मतलब कॉर्नर पे और सारे कस्टमर्स आके देखते हैं कि अरे इसको एम्प्लॉय ऑफ द वीक का अवार्ड मिला है, तो एक काइंड ऑफ उस बंदे के अंदर ना अंदर से आते हैं कि वाह मुझे ये अवार्ड मिला है, और बाकी लोगों के अंदर भी आएगी कि यार हमें भी चाहिए, ऐसे तो फेमस होते हैं, मतलब लोग बाग आते ही वहीं देखते हैं सीधा, तो ये चीज़ें हो जाती हैं। जॉब सिक्योरिटी, तीनों पॉइंट्स जो सीईओ ने मेंशन किए ना, तीनों के लिए तीन पॉइंट्स लिख दें यहाँ पे। जॉब सिक्योरिटी बोले तो हमेशा इंसान के अंदर ये फीलिंग रहना कि भैया तुम्हारी जॉब कहीं नहीं जा रही है, कोई तुमसे तुम्हारी जॉब नहीं छीन रहा है। तो ये तीन पॉइंट्स आप लिख सकते हैं यहाँ पे। अब, अब आया हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन और यहाँ आया है हमारा internal choice. State any three points of importance of directing. बहुत स्ट्रेट अवे क्वेश्चन है, डायरेक्टिंग के तीन इंपॉर्टेंस के पॉइंट बता दो, या फिर define leadership as an element of directing, enumerate any two styles of leadership. Leadership क्या होता है डायरेक्टिंग के अंदर, प्लस दो टाइप की लीडरशिप आपको एक्सप्लेन करनी है। अगर आप ध्यान दें तो इंटरनल चॉइस वाले जो क्वेश्चन आए ना वो मैक्सिमम एक ही चैप्टर से पिक किए गए हैं। तो जो इंसान ऐसे सोच रहे थे ना कि टर्म टू में पाँच छह चैप्टर्स आने वाले, मैं चार चैप्टर पढ़ लूंगा, इंटरनल चॉइस में देख लूंगा, ये फॉर्मूला काम नहीं आएगा आपके, आपको सारे चैप्टर्स पढ़ने पड़ेंगे क्योंकि इंटरनल चॉइस में दोनों ही क्वेश्चन वो एक ही चैप्टर से पिक कर रहे हैं और खुदा ना खास्ता आप यही चैप्टर स्किप करके चले गए तो तुम्हें आंसर भी स्किप करना पड़ेगा इस क्वेश्चन का, जिसकी वजह से मार्क्स भी स्किप हो जाएंगे तुम्हारे, ठीक है। तो सारे चैप्टर्स पढ़ के जाने हैं, बस ये देख लेना कि किसी भी चैप्टर में ऐसा इंटरनल चॉइस आ गया तो तुम्हारी बल्ले बल्ले है। अब यहाँ देखो फर्स्ट क्वेश्चन तो बहुत ही स्ट्रेट अवे था कि डायरेक्टिंग के तीन इंपॉर्टेंस के पॉइंट लिख दो, कोई भी बच्चा लिख देगा। दूसरा था हमारा कि डायरेक्टिंग का एक एलिमेंट होता है लीडरशिप, उसको एक्सप्लेन करो and at the same time दो टाइप की लीडरशिप बताओ। अगेन ये भी थोड़ा सिंपल है लेकिन ऊपर वाला ज़्यादा सिंपल है, बाकी आपकी चॉइस है, आप दोनों में से कोई भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। ये ऐसे और लिखा होगा, ठीक है। जिन बच्चों को और और एंड का डिफरेंस नहीं पता, पहले तो जाके वही गूगल कर लो। एंड में होता है आपको दोनों क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं और में आपको सिर्फ एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होता है। तो ईदर दिस और दैट, दिस वन, दोनों में से एक। हम्म, अगेन रिपीट कर रही हूँ, माइट बी इरिटेटिंग लगे, लेकिन ओवर स्मार्टनेस मत दिखाना, दोनों मत करके आना। चलो पहले हम फर्स्ट वाले का आंसर देख लेते हैं, क्योंकि हमें तो पढ़ाना है भाई, हमें तो दोनों के आंसर बताने पड़ेंगे आपको। तो इंपॉर्टेंस में फर्स्ट ये बोलते हैं directing helps to initiate action by people in the organisation towards attainment of desired objectives. हम डायरेक्टिंग क्यों करते हैं? ताकि सपने जो देखे हुए हैं ऑर्गेनाइजेशन ने अपने लिए, उनको अचीव करवाने के लिए एक्शन स्टार्ट करवा पाए। लोग बहुत ठंडे पड़ गए थे, बिल्कुल कुछ काम नहीं कर रहे थे, आपको उनके अंदर फिर से वो, वो लानी पड़ी कि यार तुम्हें करना है, तुम कर सकते हो। इस चीज ये क्या है, ये डायरेक्टिंग है, डायरेक्टिंग थ्रू मोटिवेशन, ठीक है। तो ये बेसिकली लोगों को एक्शन में लाना ताकि वो ऑर्गेनाइजेशन के गोल के टूवर्ड्स काम कर सके। Directing integrates employees' efforts in organization in such a way that every individual effort contributes to the organizational performance. Directing employees के एफर्ट्स को इस तरह से, अ, वो करती है, इंटीग्रेट करती है, मतलब अलग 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 एम्प्लॉयज अपने अपने एफर्ट्स लगा रहे होते हैं, ये इन सबको मिला के पूल करके ऑर्गेनाइजेशन के गोल के टूवर्ड्स लेके जाती है। तो इंडिविजुअल एफर्ट्स को काइंड ऑफ ये बल्कीनेस में कन्वर्ट करती है, दोनों सबको मिला के। Then a directing guides employees to fully realize their potential and capabilities. बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो अपने आप को अंडर एस्टिमेट करते हैं, उनको ऐसा लगता है कि नहीं उनमें वो बात ही नहीं है, तो उनके अंदर वो बात जगाना, एक्चुअली जगाना नहीं, उनको एहसास दिलाना कि तुम्हारे अंदर वो बात है, that also comes under directing. तो इससे हम एम्प्लॉयज़ के अंदर वो बात जगा सकते हैं कि भैया तुम कर सकते हो, बस एफर्ट्स तो लगाओ थोड़े से। तो ये तीन इंपॉर्टेंस हो गए हैं इसके। देखो इसमें हम एक और चीज़ मैं तुम्हें बता दूं कि जब तुम इसे एक्सप्लेन कर रहे होगे, कोशिश करना इसको एक हेडिंग दे दो, तीनों पॉइंट्स को एक एक छोटी छोटी हेडिंग दे दोगे ना तो वो और ज़्यादा खूबसूरत लगेगा तुम्हारा आंसर, ठीक है। हम प्रेजेंटेशन स्किल्स पे वैसे ही वर्क कर रहे हैं, हमारे एनसीईआरटी सॉल्यूशन में मैं हमेशा आपको बताती रहती हूँ कि इस क्वेश्चन का आंसर इस तरह से लिखना, इस क्वेश्चन का आंसर इस तरह से लिखना। यहाँ पे भी मैं थोड़ा सा आपको टिप दे रही हूँ कि इस तरह से प्रेजेंट करना ज़्यादा बेहतरीन लगेगा। इसमें और भी ऑप्शंस लिखे हुए हैं, दो और ऑप्शन है डायरेक्टिंग के, लेकिन मैं इस पर नहीं जा रही हूँ क्योंकि तीन ऑप्शन बोले तो हम तीन ही लिखेंगे।
सेकंड का आंसर जो और वाला था लीडरशिप वाला, तो लीडरशिप में फर्स्ट बोलते हैं leadership indicates the ability of an individual to maintain good interpersonal relation with followers and motivate them to contribute for achieving organizational objectives. मतलब किसी को लीड करना। उसके आगे एक और लाइन लिखी हुई है और any of the correct option, मतलब अ डेफिनेशन। मैंने आपको बताया था लीडरशिप में बहुत सारे डेफिनेशन है। एक तो मैंने इंडिविजुअल वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने डिफरेंट डिफरेंट डेफिनेशंस कवर की थी, जो मैंने आपको बोला था इनमें से सब में से कोई भी लिख सकते हो आप, और बेस्ट वन मैंने जो भी बताई थी वो भी आप कोशिश कर सकते हैं लिखने की, या खुद की लैंग्वेज में लिख दो। तो यहाँ पे आपके पास फुल ऑन अपना चॉइस है, कोई भी एक डेफिनेशन लीडरशिप के बारे में जो आपको सही लगती है लिख दो, सब करेक्ट होगी। इट्स नॉट नेसेसरी आपको यही आंसर लिखना है। दो सीबीएसई ने ये आंसर लिख के दिया आपको सैम्पल पेपर में, बट इट्स नॉट लाइक कि आपको कॉपी पेस्ट करना है, खुद का लिखोगे तो और खुश होगा एग्जामिनर। अब दो स्टाइल्स कौन से, एक ऑटोक्रेटिक मतलब खुद की चलाना, खुद की सुनना, भाई मैं सही हूँ, मुझे पता है, तुम्हें बोलने की जरूरत ही नहीं है। ये होता है एक लीडरशिप स्टाइल, इसको बोलते हैं ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल, जिसमें ऑटोक्रेटिक लीडर सोचता है कि भैया उसको तो परम ज्ञान है हर चीज़ का, किसी को कुछ नहीं आता, वो तो पूछता ही नहीं है दूसरों से, उसको लगता है भैया I am always right, that's it, I don't want to ask anybody anything. Second है डेमोक्रेटिक, मतलब लोगों से पूछना, उनकी वोटिंग लेना, उनकी राय लेना, उनकी ओपिनियन लेना। और तीसरा हमारा लेसेस फेयर है, मतलब जो करना है कर लो अपनी तरफ से, हमारा कोई लेन देन नहीं है ऐसा। बट हमें यहाँ पे सिर्फ दो ही स्टाइल्स लिखने थे, तीनों लिखे हुए हैं, तो इनमें से कोई दो ही लिख के आना जो तुम्हें लगता है कि जिसमें तुम ज़्यादा अच्छे हो। और जब तुम ऐसे लैटिन वर्ड्स या फिर जर्मन वर्ड्स या जो भी वर्ड्स आते हैं बीच बीच में, जब ऐसा कुछ लिख के आते हो तो कोशिश किया करो सही स्पेलिंग लिख के आओ। बहुत बच्चे गलती करते हैं यहाँ पे, बहुत बच्चे, पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, सो स्पेलिंग देख के जाया करना। चलो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। ये क्या बोलता है, list any three factors affecting the working capital requirement of a company. किसी भी कंपनी की वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट को इन्फ्लुएंस करने वाले तीन फैक्टर्स के बारे में आपको लिखना है। मार्क्स भी कितने हैं, तीन मार्क्स हैं। सो, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, स्ट्रेट अवे क्वेश्चन है। फैक्टर्स में हम लिख देंगे फर्स्ट नेचर ऑफ बिजनेस, आपका बिजनेस किस नेचर का है, मतलब अगर आपका बिजनेस इस नेचर का है कि रेगुलर वाले एक्सपेंडिचर आपके बहुत ज़्यादा होते हैं, रेकरिंग नेचर के एक्सपेंडिचर आपके बहुत ज़्यादा होते हैं, then in that scenario working capital आपको ज़्यादा चाहिए होगा, और vice versa. Scale of operation, छोटे स्केल पे काम करते हो कम वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट होगी, ज़्यादा बड़े स्केल पे काम करते हो ज़्यादा वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट होगी। स्केल समझते हो ना, कितना कितना वो कर रहे हो, कितने वॉल्यूम में प्रोडक्शन कर रहे हो तुम अपना। बिजनेस साइकिल, तुम्हारी बिजनेस साइकिल कैसे चलती है, तुम्हारा बूम और बेरिश का टाइम कब है उसके अकॉर्डिंग भी। जब तुम्हारा बूम पीरियड हो रहा होता है तो तुम धड़ाधड़ धड़ाधड़ अपना you know products बना रहे होते हो, तो प्रोडक्ट्स बना रहे होते हो तो वर्किंग कैपिटल भी उस टाइम पे ज़्यादा चल रही होती है। तो इस तरीके से हम तीन पॉइंट्स कोई भी लिख देंगे। यहाँ पे एक और भी पॉइंट मेंशन है बट मैं सिर्फ तीन ही एक्सप्लेन कर रही हूँ, रीजन बीइंग तीन ही पूछे हैं उन्होंने।
देख सकते हो, अगर आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो बाकी के पॉइंट्स रेफर करने के लिए। आप वो तीन लिख के आना जिनमें आपको लगता है आप बहुत अच्छा एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है। चलो, ओहो बहुत सारे हैं भैया यहाँ पे और भी हैं, लो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, इसका भी ले लो। बारह पॉइंट्स है, मैं बारह तो नहीं एक्सप्लेन करने वाली थी, तीन बता दिया मैंने आपको बढ़िया तरीके से। वो तीनों में से लिख सकते हो या बाकी चाहो तो ये भी लिख सकते हो। हाँ, अगर आपको इनमें से कोई पॉइंट समझ नहीं आ रहा तो ये मैंने ऑलरेडी कवर किया हुआ है उस चैप्टर में, आप वहां से जाके अपना आप मतलब अच्छे से समझ सकते हो सारे कॉन्सेप्ट को, ठीक है। चलो, now it's eighth question turn. It says Priya is a regional manager of XYZ Limited. She is a hard-working employee and is trying to reduce wastage of resources in her company. She has set standards for performance of different activities and is ensuring that targets are met according to these standards with minimal wastage of resources. She has set up CCTV cameras which helps her to keep a close check on the activities of the subordinates and know how the employees are performing. She also rewards the employees with a bonus with these when these standards are met. She is trying her best to ensure a good performance, uh, of her team this year through the application of an important function of management. Explain any two benefits of the function of management highlighted above. अब ऐसे क्वेश्चंस को मैं बोलती हूँ चालाकी भरे क्वेश्चंस। रीजन, इनमें ना बड़े ही प्यार से वो आपको क्वेश्चन कुछ और देते हैं, लेकिन साथ ही साथ एक हिडन क्वेश्चन भी होता है। कैसे? ये देखो, एक्सप्लेन एनी टू बेनिफिट्स, आपको दो बेनिफिट्स बताने हैं। कितना सिंपल लगता है, लेकिन किस चीज के बेनिफिट्स बताने हैं? Of the function of management. कौन सा वाला फंक्शन है खुद देख लो। मतलब कोई फंक्शन के बारे में बात हुई है पूरी केस स्टडी में, उस पूरे फंक्शन में, उस मतलब उन सारे फंक्शन में से एक फंक्शन जो आप चूज करने वाले हो मैनेजमेंट का, जिसके बारे में यहाँ पे बात हुई है, उसके दो बेनिफिट्स लिखने हैं। कितना सिंपल लग रहा था क्वेश्चन कि दो बेनिफिट्स ही तो लिखने हैं, लिख देंगे तो हम वैसे भी लिख सकते हैं, बिना पढ़े भी लिख सकते हैं, लेकिन जब तक तुम फंक्शंस नहीं पढ़ोगे कैसे बताओगे भैया। तो चलो क्वेश्चन समझते हैं किस बारे में बात हो रही है। So it says Priya regional manager है किसकी? एक्स वाई जेड लिमिटेड की। प्रिया बहन जी, मतलब प्रिया जो लड़की है वो रीजनल मैनेजर है किसकी? एक्स वाई जेड लिमिटेड कंपनी की। She is a hard working employee and is trying to reduce wastage of resources in the company. बहुत ही हार्ड वर्किंग लड़की है बिल्कुल मेरी तरह से, एंड ये वेस्टेज को रिड्यूस करना चाहती है अपनी कंपनी में, चाहती है कि भैया ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो रिसोर्सेज की, वेस्टेज बिल्कुल कम हो जाए। She has set standards for performance of different activities and is ensuring the targets are met according to the standards. इसने क्या किया है, कुछ स्टैंडर्ड्स बनाए हैं, ठीक है, और सबको बोला है कि भैया तुम इसी स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग ही परफॉर्मेंस दोगे। मतलब अगर इसने टी शर्ट बनाई है, इतने से कपड़े से बनाई है, तो वो सारा स्टैंडर्ड्स में नोट डाउन हो गया है। अब ये एक्सपेक्ट करिए हर एक इंसान उसी स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग चलेगा।
Uh, she has set her uh, CCTV cameras which keeps her okay. तो इसने हर जगह सीसीटीवी लगा दिए हैं ताकि ये सब पे नज़र रख सके डायरेक्टली, कोई वेस्टेज तो नहीं कर रहा। जैसे कुछ लोग होते हैं ना, लाइक आई टेल यू, कई बार आप लोगों के घर में कुछ आप काम करवाते हो, मैं पर्सनली नहीं बोलूँगी किसी के बारे में क्योंकि कोई भी कैसा भी हो सकता है। तो कई बार क्या होता है, जैसे काम करने वाले लोग होते हैं ना, कुछ चीज़ें अपने यहाँ पे डाल लेते हैं, मतलब अपने उसमें डाल लेते हैं। हमने जब इनिशियली अपना घर बनवाया था भोपाल में, तो हम ऑक्यूपाइड रहते थे, मैं अपने काम में, भाई अपने पढ़ाई में, मम्मी अपने काम में, तो हम कभी भी ना चेक करने नहीं जा पाते थे। दिन में एक आध बार जाते थे कभी कभी कि क्या काम चल रहा है। हमें बहुत बाद में पता चला कि जो लकड़ियाँ हमें उन्हें ला के देते थे दरवाजे वगैरह लगाने में, उससे वो बना बना के बास्केट्स बेच रहे थे। मतलब वो इधर हमारा एक्सपेंडिचर करा रहे थे और बाकी वो अपनी अंटी में डाल रहे थे सारा का सारा। तो ऐसा बहुत बार होता है और ऑर्गेनाइजेशंस में भी होता है। कई लोग प्रिंट आउट निकलवाने के चक्कर में, मेरी खुद की सीनियर थी, ऑफिस में प्रिंट आउट निकलवाती थी, अपने पर्सनल प्रिंट आउट्स बीच में निकाल लेती थी। तो ऐसा बहुत सारे लोग करते हैं। तो ये भाई ये क्या चाह रही थी, ये चाह रही थी मिनिमम वेस्टेज हो। अब मिनिमम वेस्टेज ये कैसे इंश्योर कर सकते हैं कि भैया लोग अपने पर्पस के लिए चीज़ों को इस्तेमाल ना करें, एंड सेकेंडली जो भी चीज़ें ऑर्गेनाइजेशन के पर्पस के लिए इस्तेमाल हो रही है वो ढंग से हो, मतलब पूरा का पूरा अच्छे से इस्तेमाल हो, कुछ वेस्टेज का स्कोप ना बचे। तो सीसीटीवी लगवा दिए नज़र रखने के लिए, बहुत बढ़िया करा, ठीक है। She also rewards the employees, ये हमेशा अवार्ड देती थी किसको, एम्प्लॉयज़ को जो कि स्टैंडर्ड्स को मीट करते थे। अगर मैंने किसी के लिए स्टैंडर्ड सेट किया, तुम दिन में पांच टी शर्ट बनाओगे, वो पांच बना के आ रहा है, तो मैं उसको अप्रिसिएशन दे रही हूँ, इंसेंटिव दे रही हूँ। She is trying her best to ensure a good performance of her team this year through the application of important function of management. वो चाह रही है कि इस बार वो अपनी टीम को, टीम का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा करवाए एक मैनेजमेंट का फंक्शन करवा के। अब पूरी रामकथा पढ़ ली आपने, प्रिया कथा एक्चुअली I should say, कि प्रिया लड़की है जो अच्छी है, बहुत बढ़िया काम करती है, हार्ड वर्किंग है, उसने स्टैंडर्ड सेट किए हैं ताकि मिनिमम वेस्टेज हो, और उसके लिए उसने सीसीटीवी भी लगवा दिया पूरे ऑर्गेनाइजेशन में। Now she wants to ensure कि सारे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करें एक मैनेजमेंट के फंक्शन को अप्लाई करके। आपको उसी मैनेजमेंट के फंक्शन के दो बेनिफिट्स बताने हैं, बताओ बताओ क्या होगा आंसर, कौन सा मैनेजमेंट फंक्शन है, याद दिलवाऊं कौन कौन से होते हैं? Planning, organising, staffing, directing, controlling. Planning और ऑर्गेनाइजिंग पढ़ चुके हैं टर्म वन में, एक हिंट ये भी दे देती हूँ। बाकी के तीन बच्चों में से कौन से वाला लग रहा है आपको? जल्दी डिकोड करो, जल्दी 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 जल्दी। तीन नंबर का क्वेश्चन है, आधे मार्क्स तो आपको इसी के मिलेंगे कि आइडेंटिफाई करो, फिर उसके बाद बाकी के एक्सप्लेनेशन के।
And the right answer is controlling. हमने पूरा पढ़ा, स्टैंडर्ड सेट हुए हैं, फिर वो इंश्योर कर रही है स्टैंडर्ड्स मीट हों, फिर वो रिवॉर्ड भी दे रही है लोगों को जब स्टैंडर्ड्स मीट हो जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें चेकिंग वेकिंग वाली हम कहाँ देखते हैं, सीसीटीवी से सुपरविजन भी रख रही है। हर अगली लाइन में झलक रहा था कि कंट्रोलिंग के बारे में बात हो रही है, तो वही तो बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, इंपॉर्टेंस ऑफ कंट्रोलिंग। मतलब हमें क्योंकि कंट्रोलिंग तो मतलब हिडन क्वेश्चन था हमारा, वो तो हमने डिकोड कर लिया। अब कंट्रोलिंग के दो बेनिफिट्स बता रहे हैं। अकम्प्लिशिंग ऑर्गेनाइजेशनल गोल, भैया ऑर्गेनाइजेशन ने जो अपने लिए सपना देखा है उसको अकम्प्लिश करने में कंट्रोलिंग काफ़ी हद तक मदद करता है, क्योंकि ये आपको सही दिशा में ही हमेशा आप लगे रहें ये इंश्योर करता है। जो डेविएशन, जो बीच बीच में डिस्ट्रैक्शंस आते हैं थोड़ी थोड़ी, उनको रिमूव करके आपको सही डायरेक्शन की तरफ मूव करने के लिए बोलता है। And second is ensuring order and discipline, मतलब पूरे ऑर्गेनाइजेशन में ऑर्डर और डिसिप्लिन मेंटेन्ड रहे, सीसीटीवी वाली line you can say, supervision proper रखते हैं कंट्रोलिंग के अंदर। बाकी दो पॉइंट्स और लिखे हुए हैं, आप चाहें तो ये भी यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको एक बार यहाँ पे दे दूँ, स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो, अगेन स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हो। And now comes question number nine, और यहाँ से शुरू हो रहे हैं हमारे पाँच मार्क्स के क्वेश्चन। अब से चारों क्वेश्चन जो आएँगे वो पाँच पाँच नंबर के होंगे, एंड इसमें पहले ही आ गया है एक इंटरनल चॉइस। ये क्या बोलता है देखिए, enumerate any five rights of a consumer under Consumer Protection Act 2019. Consumer Protection Act 2019 के अंदर कंज्यूमर के कोई भी पाँच राइट्स के बारे में आपको लिखना है, और enumerate any five responsibilities of a consumer, uh, of a consumer actually of a consumer under Consumer Protection Act 2019, या फिर पाँच रिस्पॉन्सिबिलिटीज, मतलब या तो पाँच राइट लिख दो उसके या फिर पाँच रिस्पॉन्सिबिलिटीज लिख दो, दोनों ही एक ही चैप्टर से उठाए गए हैं और ये चैप्टर मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ पहले ही, और बहुत सिंपल क्वेश्चन है। चलो अब पाँच नंबर के अकॉर्डिंग लिखना है तो हमें वर्ड लिमिट का भी ध्यान रखना पड़ेगा, राइट। पहले हम पहले क्वेश्चन का आंसर करते हैं, that is five rights of consumers, मतलब पाँच कंज्यूमर को जो मिलते हैं राइट्स कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के चलते हुए उनके बारे में। सो फर्स्ट है राइट टू सेफ्टी, मतलब कोई भी प्रोडक्ट ऐसा हजार्डस नहीं होगा जिससे ह्यूमन की हेल्थ uh, को, लाइफ को कोई भी थ्रेट पहुंचे। सेकेंड है राइट टू बी इन्फॉर्म, मतलब प्रोडक्ट में क्या क्या इंग्रेडिएंट्स डले हैं से लेके प्रोडक्ट किस किस चीज़ के लिए इस्तेमाल होगा, प्रोडक्ट की सारी की सारी इंफॉर्मेशन कंज्यूमर को पता होनी चाहिए और इन्फॉर्म करना फ़र्ज बनता है मैन्युफैक्चरर और रिटेलर सबका।
Right to be assured. The consumer has the freedom to access a variety of products at competitive prices. Okay, so basically right to choice kind of we can say कि भैया कंज्यूमर के पास पूरी अथॉरिटी है कि उसको जो भी वैरायटी दिख रही है उनमें से वो आराम से चूज कर सकता है, कोई उसे फोर्स नहीं कर सकता कि ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट खरीदे। Then right to be heard, अगर मुझे कोई दिक्कत है बीइंग अ कंज्यूमर तो मेरी दिक्कत वो सुनने के लिए कोई प्रेजेंट होना चाहिए। राइट टू सीक रिड्रेसल, उस कंप्लेंट को ना सिर्फ सुना जाए बल्कि उसके बदले जो you know जो करेक्शन मेजर ले सकते हैं वो भी लिए जाने चाहिए। राइट टू कंज्यूमर एजुकेशन, मतलब बीइंग अ कंज्यूमर मुझे एजुकेट होने की, कंज्यूमर राइट्स के बारे में जानने की पूरी की पूरी राइट बनती है, अथॉरिटी बनती है, ठीक है। तो ये पाँच छः छः राइट्स लिखे हुए हैं वैसे यहाँ पे, लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच राइट्स लिखने हैं। याद रखिएगा हमेशा, जितना पूछा है सिर्फ उतना लिखना है, एक्स्ट्रा कुछ नहीं लिख के आना है। अब इसी क्वेश्चन का सेकंड पार्ट अगर हम देखें तो सेकंड पार्ट है रिस्पॉन्सिबिलिटीज का। It says be aware of various goods and services available in the market so that an intelligent and wise choice can be made. सबसे पहले कंज्यूमर जब अपने राइट्स को you know लेने के बारे में सोचता है, उससे पहले उसके कुछ फर्ज बनते हैं जो उसको पूरे करने चाहिए। जैसे हम इंडिया में रहते हैं, बीइंग एन इंडियन हमको कुछ राइट्स मिलते हैं जिसको हम बोलते हैं फंडामेंटल राइट्स। लेकिन वो फंडामेंटल राइट्स अकेले नहीं आते, उनके साथ कॉम्प्लीमेंट्री फंडामेंटल ड्यूटीज भी आती हैं जो हम पूरी नहीं करते। हम राइट्स तो बहुत फट से क्लेम करते हैं कि हम ये भी कर रहे हैं वो भी कर रहे हैं, लेकिन ड्यूटीज को हम कभी क्लेम नहीं करते कि भैया ये हम करेंगे, बट वो चीज़ गलत है। यहाँ पे भी सेम चीज़ है, बीइंग अ कंज्यूमर आपको अगर कुछ राइट्स मिलते हैं तो आपकी कुछ ड्यूटीज़ भी बनती है। उसमें से एक ड्यूटी ये है कि आपको अवेयर रहना रखना चाहिए अपने आप को, आपको पता होना चाहिए क्या चल रहा है मार्केट में, क्या क्या चीज़ें आई हुई हैं, ताकि आप एक बढ़िया इंटेलिजेंट गेस लगा सके। मान लो मार्केट में किसी चीज़ का अपडेटेड टू अपडेटेड वर्जन आ गया, लेकिन आपको पता ही नहीं है और आप वो बेसिक वर्जन यूज़ कर रहे थे, तो ये आपकी गलती है ना, मतलब आपने गलत चॉइस करी, आपको अवेयरनेस ही नहीं है, जिसके कारण आप सही अपडेटेड वर्जन ले ही नहीं पाए। सेकेंड है buy only standardise goods as they provide quality assurance. ऐसे ही गुड्स खरीदिए जो स्टैंडर्डाइज होते हैं, जैसे आईएसआई मार्क वाले। हमेशा बोलते हैं ना हेलमेट खरीदना है तो आईएसआई मार्क वाला खरीदो, ताकि अगर खुदा ना खास्ता किसी का एक्सीडेंट हो भी तो भी वो इंसान बच जाए, right. Learn about the risk associated with the products. कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस अगर हम लेते हैं तो उसके साथ कौन कौन से एसोसिएटेड रिस्क हो सकते हैं उसके बारे में आपको पता, पहले से पता होना चाहिए। आप पहले से उसके बारे में पढ़ें, उसके बाद प्रोडक्ट को इस्तेमाल करें। Read labels carefully so as to have information about prices, net weight, manufacturing and expiry dates. जब भी आप कोई चीज़ खरीदते हैं तो कोशिश करिए उसके पीछे जो इन्फॉर्मेशन मेंशन होती है, लाइक ये प्रोडक्ट कब बना है, इसकी एक्सपायरी डेट क्या है, कितने वेट का है, क्या है, वो बेसिक इन्फॉर्मेशन पढ़े। देखिए हमने मैन्युफैक्चरर के ऊपर तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल दी कि भैया तुम्हें तो प्रिंट करके देना है, तुम नहीं प्रिंट करोगे तो तुम्हारे अगेंस्ट एक्शन ले लिया जाएगा। लेकिन सामने से अगर हम उस चीज़ को पढ़ेंगे ही नहीं बियॉन्ड द फैक्ट कि मैन्युफैक्चरर ने प्रिंट किया हुआ है, तो फिर गलती किसकी मानी जाएगी?
मैन्युफैक्चरर ने लिख दिया कि एक्सपायरी डेट इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की ये है, तुमने वो एक्सपायरी डेट पढ़ी नहीं, तुम उठा के ऐसे ही ले आए, यू स्टार्टेड कंज्यूमिंग इट, जिसकी वजह से तुम्हारी तबीयत खराब हो गई। भाई यहाँ पे मैन्युफैक्चरर की गलती है क्या? नहीं, तुम्हारी गलती है, तुम्हें पढ़ना चाहिए था। मैन्युफैक्चरर ने वो इन्फॉर्मेशन मेंशन की थी, तुमने पढ़ा नहीं। सबसे बेकार मिस्टेक जो मैक्सिमम इंडियंस करते हैं। फिफ्थ है assert yourself to ensure that you get a fair deal. हमेशा कोशिश करो कि तुम्हें फेयर डील ही मिले। उसके अलावा भी कुछ पॉइंट्स मैं एक बार रीड कर देती हूँ। Be honest in your dealings, choose only from legal goods. भाई कुछ लोग क्या करते हैं, पैसे बचाने के चक्कर में कभी इलीगल सोर्सेज के पास भी चले जाते हैं। जैसे कई बार मैंने देखा है कि फॉर से वो नहीं होता दैट गैस की टंकी, क्या बोलते हैं उसको, सिलेंडर। सिलेंडर कई बार घरों में मतलब ख़त्म हो जाता है और लीगली नहीं मिल पाता या टाइम लग रहा होता है, तो लोग जा, लोग बाग जाके ब्लैक में खरीद के आ जाते हैं। That's a wrong way. आप यहाँ पे कंज्यूमर की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं उनका खलन कर रहे हैं, उनका वायलेशन कर रहे हैं, which is not right. Ask for a cash memo. जब भी कुछ खरीदते हो बिल मांगो सामने वाले इंसान से। File a complaint in an appropriate consumer forum in case of shortcoming. अगर तुम्हें लगता है कि किसी प्रोडक्ट की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है, कुछ मतलब कुछ कमियां हैं उसमें, उसके अगेंस्ट जाओ कंज्यूमर फोरम में, उसको लेट गो मत करो, क्योंकि आज तुम लेट गो करोगे कल वो दूसरे इंसान को ठगेगा, परसों वो और इंसान को ठगेगा, फिर वो पूरी दुनिया को ठगेगा और फिर वो अमीर बन जाएगा तो तुम्हें दिक्कत होने लग जाएगी कि भैया ये तो बड़ा अमीर बनता जा रहा है। भैया तुमने उसे क्यों नहीं रोका जब तुम सही टाइम पे उसे रोक सकते थे। Form consumer societies which would play an okay, जब भी मौका मिले लोगों के साथ कंज्यूमर एसोसिएशंस फॉर्म करो सो that एक को भी तकलीफ हो, सब मिलके you know उसका निवारण ढूंढने के लिए निकले। रिस्पेक्ट द एनवायरनमेंट, हमारे एनवायरनमेंट को, अपने एनवायरनमेंट को रिस्पेक्ट करो। सो, ये हैं कुछ क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज किसकी, हमारे कंज्यूमर की, हमारे कंज्यूमर की क्या, हम सब की एक्चुअली, ठीक है। अब आ गया हमारा टेंथ क्वेश्चन, ठीक है। बहुत फास्ट फास्ट चल रहे हैं, बहुत छोटू सा ही सैम्पल पेपर था, बट अटेम्प्ट अच्छे से करना है आपको। ये है state any five regulatory functions of SEBI, Securities and Exchange Board of India. आपको कोई भी पांच रेगुलेटरी फंक्शंस के बारे में लिखना है, किसके, सेबी के बारे में, ठीक है। तो बहुत ही स्ट्रेट अवे क्वेश्चन है, स्ट्रेट अवे आंसर होगा, पांच मार्क्स का क्वेश्चन है बाय द वे, पांच पॉइंट्स लिखेंगे। Registration of brokers and sub brokers and other players in the market. जितने भी मार्केट में प्लेयर्स होते हैं, जो भी मिडल मैन होते हैं, ब्रोकर्स, सब ब्रोकर्स, एजेंट्स, कुछ भी अंडर राइटर्स, ये सारों का सारों का रजिस्ट्रेशन कहाँ पे होता है, सेबी के पास जाके होता है। ये अपने आप को वहां पे रजिस्टर कराते हैं। इवन आजकल तो ये अपनी मार्केटिंग में भी इस्तेमाल करते हैं। देखा होगा आप लोगों ने, अगर आप लोग इन सब चीज़ों को देखते हैं तो कई लोग लिखते हैं सेबी रजिस्टर्ड ब्रोकर, फिर अपना नाम लिखते हैं नीचे, मतलब वो काइंड ऑफ अपनी मार्केटिंग करे कि भैया देखो मेरा नाम तो सेबी में रजिस्टर्ड है। वो नहीं पता कि सबको करवाना ही पड़ता है, it's not a big deal nowadays.
Registration of collective investment schemes and mutual funds. जब भी, भी किसी को इन्वेस्टमेंट स्कीम्स या म्यूचुअल फंड्स लाने होते हैं तो उसका रजिस्ट्रेशन भी कलेक्टिव में यही होता है। Regulation of stock brokers, portfolio exchanges, underwriters, merchant bankers and the business and stock exchanges and any other securities market. सबका रेगुलेशन यही करते हैं, अंडरराइटर्स वगैरह से लेके स्टॉक ब्रोकर से लेके मर्चेंट बैंकर, सबका रजिस्ट्रेशन यहाँ होता है, सबका रेगुलेशन ये करते हैं, सबके लिए रूल्स ये बनाते हैं, सबके लिए गाइडलाइंस ये बनाते हैं। Regulation of, uh, take over bids by companies. Companies जब भी टेक ओवर बिड्स लगाती हैं तब भी उसका रेगुलेशन भी ये करते हैं। ये सारी चीज़ें माइट भी अभी आपको हो सकता है लग रही हो यार ये क्या है, क्या लिखा हुआ है, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी हुई हैं, अभी हम वन शॉट में भी पढ़ रहे हैं, तो ये सारा आप देख सकते हो, ऑलरेडी वीडियोस बनी हुई हैं इनके ऊपर। Calling for information by undertaking inspection, conducting inquiries and audits of stock exchanges and intermediaries. मतलब ये चाहें तो कभी भी ऑडिट्स कंफर्म कर सकते हैं। अगर मान लो इनको कंप्लेंट मिल रही है लगातार किसी स्टॉक एक्सचेंज की कि भैया ये स्टॉक एक्सचेंज ढंग से काम नहीं कर रहा, तो इनके पास पूरी अथॉरिटी है, वहाँ जाके ये चेक कर सकते हैं कि उस स्टॉक एक्सचेंज में हो क्या रहा है। अगर इनको कुछ भी ऐसा दिखता है तो इस स्टॉक एक्सचेंज को बंद तक करवाने का you know authority रखते हैं। Levying fee और other charges for carrying out the purpose of the act. Act में मतलब सभी एक्ट में जितने भी पर्पसेस लिखे हुए हैं, जितने भी फंक्शंस लिखे हुए हैं, उन सबको करवाने के लिए कहीं ना कहीं ये फीस भी चार्ज कर सकते हैं। आपने देखा ना रजिस्ट्रेशन करवाते हैं यहाँ पे ब्रोकर, सब ब्रोकर, तो भैया वो पैसे दे के रजिस्ट्रेशन कराते हैं, फी में नहीं होता। फिर है performing and exercising such power under Securities Contract Regulation Act 1956 as may be delegated by the Government of India. एक ओपन एंडेड वो छोड़ दिया कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो जो रेगुलेशन करने के लिए इसको बोलेगी, जो जो काम करने के लिए इसको बोलेगी, वो भी इन्हें करना पड़ेगा। That's also written in this particular act कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कभी भी इनको डिक्टेट कर सकते हैं, काम करने के लिए बोल सकती है। ठीक है, तो हमें लिखने थे पांच पॉइंट, यहाँ पे है सात पॉइंट। आप कोई भी पांच पॉइंट चुन के लिख सकते हैं, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लीजिए इसका। मैंने इधर वाले का स्क्रीनशॉट लेने का मौका नहीं दिया ना, रुको, लो स्क्रीनशॉट ले लो इसका भी, एंड then ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज का भी, this one done, and then हमारा ये टेंथ सेबी रेगुलेशन वाला। ओके, चलो नेक्स्ट आ गए हम क्वेश्चन नंबर इलेवन पे। थोड़ा डरावना बड़ा सा क्वेश्चन है ये, पढ़ लेते हैं क्या बोल रहे हैं। In an interview with a leading news channel, Mr. Rakesh Kwatra, CEO of Get My Job, has suggested that the companies which want more and more people to apply for jobs in their organization should make the process of applying for jobs easier and candidate friendly.
It is for this reason, he said, that most progressive companies today have a short application process. He also said that the application form filed by the candidate is very important as it is the information supplied in the application forms which helps the manager in eliminating the unqualified or unfit job seekers. The company can create a mechanism that attempts to measure certain characteristics of individuals like aptitude, manual dexterity and intelligence to personality and personality. The candidate may then be called for an in-depth conversation to evaluate their suitability for the job. First question जो यहाँ पूछा हुआ है वो है name the process and steps in the process of identifying and choosing the best person out of a number of prospective candidates for a job discussed above. Uh, इतना पढ़ के तो एक्चुअली आप गेस कर ही चुके होंगे कि स्टाफिंग चैप्टर का क्वेश्चन है ये। Also explain the next three steps in the process which can be subsequently performed by the company. Okay, तो मतलब बेसिकली प्रोसेस से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है। हिंदी समझ लेते हैं पहले पूरे क्वेश्चन की। ये बोल रहे हैं, In an interview with a leading news channel, Mr. Rakesh Kwatra, CEO of Get My Job, has suggested that the companies which want more and more people to apply for jobs in their organization should make the process of applying for jobs easier and candidate friendly. ये Get My Job करके एक कंपनी है जिसके CEO ये क्वात्रा साहब हैं। ये इंटरव्यू दे रहे हैं किसी को, किसी चैनल वैनल को दे रहे होंगे, तो उसमें ये बोलते हैं अगर कंपनी चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उनके लिए यहाँ पे मतलब उनकी जॉब्स में अप्लाई करें, उनके यहाँ पे वैकेंसीज फिल करने के लिए आएँ, तो उन्हें कोशिश करना चाहिए कि एप्लीकेशन सिस्टम बहुत ही सिंपल होना चाहिए कि कोई भी आसानी से अप्लाई कर सके। It is for this reason, he said, that the most progressive companies today have a short application process. इसलिए बोलते हैं आजकल जो सबसे ज़्यादा प्रोग्रेसिव कंपनीज है ना, वो अपने एप्लीकेशन प्रोसेस को बहुत सिंपल रखती हैं, बहुत मतलब प्लेन, कुछ ज़्यादा तामझाम वाला नहीं। He said the application form filled by the candidate is very important as it is information. Okay, ये बोलते हैं फर्स्ट तो हमारे पास जो आता है ना वो एप्लीकेशन फॉर्म ही होता है, तो उसको ना जो लोग भरते हैं ना उनको ढंग से भरना चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट ये डॉक्यूमेंट होता है कि क्योंकि इसी के बेसिस पे जो फर्स्ट लेवल की एलिमिनेशन होती है ना वो it takes place. Like basically first से मैंने कोई वैकेंसी निकाली है, ठीक है, अब उस वैकेंसी में आई वाज एक्सपेक्टिंग पाँच छः लोग आएंगे, लेकिन मेरे पास हज़ार आ गए resume, resume in a way application form, ठीक है, तो एप्लीकेशन फॉर्म हज़ार आ गए, तो अब मैं हज़ार को तो इंटरव्यू नहीं कंडक्ट कर सकती हूँ ना, मैं तो दस एक्सपेक्ट करी थी तो दस का इंटरव्यू मैं कंडक्ट कर सकती थी, लेकिन हज़ार के अगर एप्लीकेशन फॉर्म आए हैं तो I can not conduct everybody's interview. तो मैं क्या करूँगी, मैं शॉर्ट लिस्टिंग करूँगी, मैं उनके जो एप्लीकेशन फॉर्म्स आए हैं उसके बेसिस पे डिसाइड करूँगी मुझे इस इंसान से मिलना है, इससे मिलना है, इससे मिलना है, बाकी सबसे नहीं मिलना है। तो जो जिससे भी मैंने मतलब जिसका भी मैंने शॉर्ट लिस्ट किया होगा मैं सिर्फ उन्हीं से मिलूंगी, बाकी सबसे नहीं मिलूंगी।
सो, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है क्योंकि इसके बेसिस पे कभी-कभी फर्स्ट लेवल की एलिमिनेशन हो जाती है। Certain characteristics of individuals. Okay, company को कभी-कभी मैकेनिज्म बना लेना चाहिए जिससे वो इंसान के सर्टेन कैरेक्टरिस्टिक्स को इजीली इवैल्यूएट कर पाए। अब आपको यहाँ पे प्रोसेस में बताना है, name the process and steps in the process of identifying. Okay, so सबसे पहले तो प्रोसेस का नाम बताओ, कौन सी वाली प्रोसेस यहाँ पे हो रही है। उसके बाद आपको बताना है steps in the process of identifying and choosing the best person out of a number of prospective candidate for a job discussed above. ऐसा कोई स्टेप बताओ पूरे प्रोसेस में जिसमें हम प्रोस्पेक्टिव कैंडिडेट्स में से एक पर्सन को चूज करते हैं, बेस्ट पर्सन को आइडेंटिफाई और चूज करते हैं। बहुत सारे लोग आते हैं, उनमें से बेस्ट पर्सन को चूज करना, वो वाले स्टेप का नाम बताओ। Also explain the next three steps. इसके अलावा नेक्स्ट तीन स्टेप्स और कौन-कौन से होते हैं उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो देखते हैं इसका आंसर। आंसर है selection steps in the process of selection discuss, preliminary screening, selection test, employment interview. मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि पूरा जो हम बात कर रहे हैं स्टाफिंग चैप्टर के बारे में बात कर रहे हैं, उसकी जो प्रोसेस होती है वो होती है सिलेक्शन, ठीक है। सिलेक्शन में हम बेसिकली क्या करते हैं, ऐसे स्टेप्स चलते हैं जिसमें हम बेसिकली लोगों को बुलाते हैं, उनका सारा वो देखते हैं, पूरा इवेलुएट करते हैं कौन बढ़िया कौन नहीं है, और उसमें से एक बंदा चूज कर लेते हैं। उसके बाद next two steps, reference and background check, मतलब वो कहाँ से आया है, क्या क्या काम किए हैं उसने, पिछले जॉब से क्यों निकला या निकाला गया या क्या था, कोई रिकमेंडेशन लेके आया तो वो सब चेक करेंगे। एंड लास्टली सिलेक्शन डिसीजन लेंगे और मेडिकल एग्जामिनेशन करेंगे। पूरा का पूरा सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में ही है। अगर आपको नहीं पता है प्रोसेस क्या होती है, मैंने जस्ट वीडियोस बनाई हैं वन शॉट में भी और नॉर्मली वीडियोस भी बनी हुई हैं, प्लीज़ जाके देख लीजिए, ठीक है। ओके चलिए नेक्स्ट है हमारा लास्ट जो क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। अगेन इसमें क्या है, एक चॉइस मिली हुई है, तो मतलब पूरे पेपर में बारह क्वेश्चन में आपको तीन क्वेश्चंस में इंटरनल चॉइस मिलेगी। बहुत बढ़िया पैटर्न है, मुझे ऐसा लग रहा है। इसमें ना बच्चा जितना चाहे ना उतना स्कोर कर सकता है। आई आई सीरियसली वांट, जैसे टर्म वन के बाद आप लोगों ने मैसेजेस करे थे ना, मैम मेरे थर्टी नाइन बन रहे हैं, मैम मेरे थर्टी एट बन रहे हैं, मेरे थर्टी सिक्स बन रहे हैं, फोर्टी बन रहे हैं, मैम दिस दिस, तो मैं चाहती हूँ टर्म टू के बाद भी आप ऐसे ही मैसेजेस करें कि मैम बहुत अच्छा पेपर गया, I am expecting forty out of forty आएंगे। चलो, Vansh Limited is a large and reputed company which manufactures ventilators. After the outbreak of COVID nineteen in twenty twenty, the company witnessed an increase in revenue by forty percent. It has plans to further increase its production capacity and also start production of P P E kits, sanitizers and masks in twenty twenty-two. The finance manager of the company, Mister Rajiv, feels confident about the future of the company and its liquidity position. Discuss the meaning of dividend decision and in the light of the above statement, explain any two factors which should be considered by Vansh Limited while formulating the dividend policy of the company.
और Vedant Limited has a share capital of 1 cents, 100,000, 10,000, lakh, 10 lakh, 10 lakh divided into shares of 100 each rupees. For expansion purpose, the company requires additional funds of 5 lakh rupees. The management is considering the following alternative for raising funds. Alternative 1, issue of 5,000 equity shares of 100 each. Alternative 2, issue of 10% debentures of rupees 5 lakh. The company present earning before taxation, uh, and interest EBIT is 4 lakh per annum, assuming that the rate of return of investment remains the same after expansion. Which alternative should be used by the company in order to maximize the returns to the equity shareholders? The tax rate is 50%. Show the working. Okay, show the working. ये आया है काम का क्वेश्चन। इसमें आपको करनी पड़ेंगी कैलकुलेशन। कैसे करनी पड़ेंगे मैं बताती हूँ, पहले मैं आपको क्वेश्चन समझा दूँ। पहले हम फर्स्ट वाले क्वेश्चन को डिस्कस कर देते हैं, then we'll move to this one. So ये बोल रहे हैं वंश लिमिटेड एक लार्ज और रिप्यूटेड कंपनी है जो कि वेंटिलेटर्स बनाती है, और कोविड नाइन्टीन मतलब जो कोविड आया था 2020 में, तो इसने बहुत ज़्यादा रेवेन्यू कमाया है, क्योंकि उस टाइम पे वेंटिलेटर्स की कैसी हालत हो गई थी ना, मतलब हर किसी को वेंटिलेटर चाहिए था, राइट, बिल्कुल वैसे ही। तो इन्होंने अब प्लान किया कि ये एक्सपैंड करेंगे अपने प्रोडक्शन को, पीपी किट, सैनिटाइजर, मास्क सब बनाएंगे। इस कंपनी के जो मैनेजर हैं राजीव, वो कॉन्फिडेंट है फ्यूचर को लेके, कंपनी अच्छा कुछ करने वाली है और लिक्विडिटी पोजीशन इसकी सही रहने वाली है। Discuss the meaning of dividend decision and in the light of the above statement explain any two factors which should be considered by Vansh Limited while formulating the dividend policy. Okay, तो डिविडेंड पॉलिसी बनानी है, मतलब लेनी है, तो उसके रिगार्डिंग आपको सोचना है। क्या बताया हुआ है, सिर्फ ये बताया हुआ है कि वेंटिलेटर्स बनाते हैं, बहुत रेवेन्यू कमाया है इन्होंने 2020 में, और अब ये 2022 में नए नए प्रोडक्शन के वो लेके आ रहे हैं, प्रोडक्ट्स लेके आ रहे हैं, और डिविडेंड पॉलिसी से रिगार्डिंग आपको राजीव जी की मदद करनी है। सो, पहले मैं इसी का ही आंसर दिखा दूं, उसके बाद चलेंगे इस पे, ठीक है। सो डिविडेंड डिसीजन, सबसे पहले तो डिविडेंड डिसीजन होता क्या है। डिविडेंड डिसीजन में हम ये देखते हैं कि भैया हमें कितना अपने पास रखना है और कितना you know सामने वालों को दे देना, मतलब शेयर होल्डर्स को दे देना डिविडेंड के रूप में। हम सबको पता है कि डिविडेंड हम तभी देते हैं जब कंपनी को श्योरिटी होती है कि भैया आगे ये पैसा यूज़ नहीं होगा, ये बिल्कुल एक्स्ट्रा पैसा है, हमें जनरल रिजर्व्स में भी रखने की ज़रूरत नहीं है, कोई इसका काम नहीं है, तभी देते हैं ना। तो डिविडेंड पॉलिसी में बस यही डिसाइड करते हैं कितना पोर्शन दें, कितना पोर्शन अपने पास रिटेन करें। अब ये बोलते हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग डिविडेंड डिसीजन। कोई भी दो फैक्टर्स लिखने थे तो amount of earning, growth opportunities. Company की ग्रोथ अपॉर्चुनिटी क्या है, अगर कंपनी सोचती है मुझे ग्रो करना है, ग्रो करना है, ग्रो करना है, तो फिर वो डिविडेंड देने के बारे में नहीं सोचेगी, वो सोचेगी इस पैसे को रिटेन कर लेते हैं और जब हमें ग्रोथ के लिए लगाना पड़ेगा अलग से पैसा तो हम इसे इस्तेमाल कर लेंगे। दूसरा अमाउंट ऑफ अर्निंग, अर्निंग कितने अमाउंट की, अगर बहुत ही कम अर्निंग है तो फिर शेयर होल्डर्स को देने का कोई मतलब नहीं बनता, रिटेन कर लो बेटर। और बहुत ज़्यादा अमाउंट किए तो थोड़ा बहुत उन्हें भी दे दो यार, वो भी खुश हो जाएंगे, लगे हाथ, तो थोड़ा बहुत हम अपने पास रख लेते हैं। तो इस तरह से आप डिसाइड कर सकते हैं।
बाकी इसमें और भी ऑप्शंस लिखे हुए हैं, cash flow position, access to the capital market, मैं वो सब एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी उसके रिगार्डिंग वीडियोस बनाई हुई हैं। आप चाहें तो यहाँ पे इतना क्या कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इस पोर्शन का भी ले लीजिए। तो फर्स्ट आंसर में तो आप सिर्फ इतना लिखेंगे पाँच मार्क्स के लिए, डिविडेंड डिसीजन क्या होता है और डिविडेंड डिसीजन में आप कौन-कौन से फैक्टर्स को ध्यान में रखते हैं। अब आती है बात हमारे सेकंड क्वेश्चन की जिसमें कैलकुलेशन है। ये बोल रहे हैं Vedansh limited has a share capital of 10 lakh divided into shares of 100 each. Vedansh limited में 10 लाख का कैपिटल ऑलरेडी लगा हुआ है जो कि 100 रुपए ईच डिविडेंड सॉरी शेयर के उससे, मतलब हर शेयर की फेस वैल्यू क्या है, 100 रुपए। फॉर एक्सपेंशन पर्पस ये कंपनी एक्सपैंड करने के बारे में सोच रही है, कंपनी को एडिशनल फंड्स चाहिए 5 लाख रुपए। The management is considering the following alternatives for raising funds. Management ने दो ऑप्शन सोचे। भैया देखो, जब किसी को भी एक्स्ट्रा फंड्स चाहिए होते हैं तो वो बहुत सारे ऑप्शंस एक्सप्लोर करता है, राइट। सोर्सेज ऑफ फंड्स में हमने पढ़ा था ये चीज़। अब जब वो बहुत सारे ऑप्शंस एक्सप्लोर करता है तो इस कंपनी ने भी दो ऑप्शन देखे हैं। एक देखा है इक्विटी का कि 5000 इक्विटी इशू कर देता है 100 रुपए ईच की, या फिर डेट फंड्स को ले आते हैं जिसमें हम 10% डिबेंचर्स इशू करेंगे, कितने में, 5 लाख के। ऑब्वियसली 5 लाख की रिक्वायरमेंट है ना, तो मतलब कंपनी कंफ्यूज है कि डिबेंचर इशू करना चाहिए या इक्विटी इशू करना चाहिए। अब आप कंपनी की मदद करेंगे कि कौन से वाला सही तरीका है, ठीक है। कैसे मदद करेंगे बताते हैं, पहले बाकी की इंफॉर्मेशन सुन लो। The company present earning before interest and taxes 4 lakh rupees per annum. EBIT company का क्या है, 4 लाख रुपए पर एनम है। Assuming that the rate of return of investment remains the same after expansion, uh, जो रेट ऑफ रिटर्न है वो सेम रहेगा आफ्टर एक्सपेंशन भी, ऐसा आप इमेजिन करिए। आप बताइए ये इमेजिन करते हुए कि कौन से वाला तरीका बेस्ट रहेगा कंपनी के लिए in order to maximise the returns of equity share holders, equity share holders के रिटर्न्स को मैक्सिमाइज करने के लिए। The tax rate is 50%, show the working. और टैक्स रेट कितना है, 50% है। ओवरऑल बताऊं समरी फॉर्मेट में तो एक कंपनी है जिसके पास 10 लाख का कैपिटल ऑलरेडी था, अब वो 5 लाख का एडिशनल कैपिटल हायर वो करना चाहती है, रेज करना चाहती है, जिसके लिए दो ऑप्शन देखे हैं, डिबेंचर्स का और शेयर्स का। नाउ कंपनी इज कंफ्यूज कि कौन सा वाला ऑप्शन चूज करे। कंपनी की ईबीआईटी दी हुई है and at the same time उन्होंने ये बोला अज्यूम करो कि एक्सपेंशन के बाद भी रेट ऑफ रिटर्न सेम रहेगा, हमें ऐसा ऑप्शन ढूंढना है जिससे इक्विटी शेयर होल्डर्स के जो रिटर्न्स है वो मैक्सिमाइज रहे। इस लाइन पे थोड़ा फोकस करना क्योंकि मेन आंसर यहीं से आएगा। और टैक्स रेट क्या है, 50% है, ठीक है। अब आपको कैलकुलेट करके दिखानी है पूरी वर्किंग, ओके। तो मैं डायरेक्टली आपको ले चलती हूँ आंसर पे ही, वहीं आपको पूरा दिखा दूंगी।
देखो रेट ऑफ रिटर्न यहाँ पे बताया था चार लाख रुपए, राइट। तो अब इसका कैलकुलेट करें परसेंटेज में तो it says four lakh upon ten lakh जो कि टोटल कैपिटल थी इंटू हंड्रेड चलेगा हमारा फोर्टी परसेंट। तो फोर्टी परसेंट के हिसाब से हमारा आया है क्या, अर्निंग, रेट ऑफ रिटर्न। अब EBIT after expansion forty percent into total capital कितनी हो जाएगी, पंद्रह हो जाएगी, पहले दस थी अब और एडिशनल पाँच होने वाली है, तो हमारा ईबीआईटी कितना आ जाएगा, छह लाख रुपए। छह लाख रुपए ईबीआईटी जैसे ही आया, फिर हम इस टेबल पे आ गए, हमने बोला हमारा ईबीआईटी सिक्स लाख है प्लान वन, सिक्स लाख है प्लान टू। प्लान वन कौन सा है जिसमें हम इक्विटी इशू करने के बारे में बात कर रहे हैं, और प्लान टू कौन सा है जिसमें हम डिबेंचर्स इशू करने के बारे में बात कर रहे हैं टेन परसेंट के अकॉर्डिंग। अब ये बताओ कि क्या इक्विटी में इंटरेस्ट या कोई भी चीज माइनस होती है? आंसर इज नो। मैंने आपको पहले ही बताया था इक्विटी में हम डिविडेंड देते हैं लोगों को, और डिविडेंड को हम प्रॉफिट में से माइनस नहीं करते, वो प्रॉफिट का ही हिस्सा होता है, तो कोई रिलैक्सेशन नहीं मिलती है टैक्सेशन में उसकी। तो यहाँ पे कोई रिलैक्सेशन नहीं है। जबकि डिबेंचर्स का जो इंटरेस्ट पे होता है टेन परसेंट के अकॉर्डिंग जो होगा, जो कि बनेगा पचास हजार रुपए, ये जो होता है ये बेसिकली डिडक्टेबल होता है, टैक्स डिडक्टेबल होता है, मतलब टैक्स से पहले ही इसको काट दिया जाएगा और जो भी अमाउंट होगा उसके ऊपर टैक्स लगेगा। ये प्रॉफिट में से एज एन एक्सपेंडिचर माइनस किया जाता है। ये चीज़ तो मैंने वन शॉट में भी as well as normal video में भी चीख चीख के बताई थी, अब I am pretty sure आपको पता होगी, ठीक है। तो इंटरेस्ट को माइनस कर दिया इधर वाली साइड, इधर वाली साइड कुछ माइनस नहीं हुआ। यहाँ पे अर्निंग बिफोर टैक्स, क्योंकि इंटरेस्ट तो माइनस हो चुका है, तो अब यहाँ पे कौन सी अर्निंग आएगी, इन अर्निंग बिफोर टैक्स, वो आई है छह लाख रुपए, इधर आई है पांच लाख पचास हजार रुपए। अब इसमें टैक्स हटाओ, टैक्स कितना था, फिफ्टी परसेंट था, तो इसको तीन लाख रुपए टैक्स आ जाएगा छह लाख पे, पांच लाख पचास हजार पे टैक्स आएगा दो लाख रुपए सेवेंटी फाइव थाउजेंड, दो लाख रुपए seventy five, two lakh rupees seventy five thousand. अब आया है अर्निंग आफ्टर टैक्सेशन, कितनी आएगी, दिस माइनस दिस, कितनी आ गई, three lakh rupees, two seven five zero zero zero. Number of shares कितने होंगे हमारे, पंद्रह हजार रुपए होंगे, पंद्रह हजार होंगे सॉरी शेयर्स, ठीक है। कैसे होंगे, पहले हमारे शेयर्स कितने थे, दस हजार थे, अब और एडिशनल कितने शेयर्स हम चाह रहे हैं, पाँच लाख पाँच हजार शेयर्स चाह रहे हैं, राइट। तो टोटल पंद्रह हजार शेयर्स हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे अगर हम डिबेंचर्स करते हैं तो यहाँ पे शेयर्स चेंज नहीं होंगे, यहाँ पे शेयर्स एज इट इज रहेंगे दस हजार। क्यों? क्योंकि हमने नए शेयर्स इशू नहीं किए हैं, हमने डिबेंचर इशू किया है। समझ में आ रही है चीज़? एक बार वैसे देख लो, उसके बाद मैं दोबारा से समझाऊंगी। तो यहाँ पे अर्निंग पर शेयर कितनी निकलेगी, बीस, यहाँ अर्निंग पर शेयर निकलेगी ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव। और हमें कौन से वाला ऑप्शन ढूंढना था, ऐसे वाला ऑप्शन ढूंढना था जिससे इक्विटी शेयर होल्डर्स का प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा निकले। तो अर्निंग पर शेयर उन्हीं की तो अर्निंग होगी।
ज़्यादा किसमें आ रही है, कौन से वाला प्लान चुनेंगे? प्लान बी चुनेंगे। अब थोड़ा ध्यान से समझ लो, एक बार मैंने तुम्हें वैसे समझा दिया, अब थोड़ा मतलब आराम से समझो। दूसरा पेन ले लेती हूँ, जिन बच्चों को समझ में नहीं आया उनके लिए। देखो सबसे पहले तो रेट ऑफ रिटर्न निकालेंगे हम, ठीक है। इन्होंने हमें अमाउंट दिया है, हमें परसेंटेज निकालनी है। अमाउंट दिया था इन्होंने चार लाख, ठीक है। टोटल हमारी कैपिटल कितनी थी इस टाइम तक? दस लाख। तो रेट कितना निकलेगा? चालीस परसेंट, ठीक है। तो ये ई बी आई, मतलब इन्होंने जो ई बी I T दिया है वो इन्होंने पुराने वाला दिया है, हमें नए वाले के अकॉर्डिंग देखना है। तो E B I T after expansion कितना हो जाएगा? छः लाख रुपए, ठीक है। और छः लाख जैसे ही होगा हम इस कैलकुलेशन पे आ जाएंगे। और ये कैलकुलेशन मैंने आपको पता नहीं कितनी बार करवाई हुई है। ये प्लान वन है जिसमें इक्विटी जा रही है सिर्फ, और ये प्लान टू है जिसमें डिबेंचर्स जा रहे हैं, ठीक है, टेन परसेंट के अकॉर्डिंग। तो इक्विटी में इंटरेस्ट के नाम पे कुछ माइनस नहीं होता ई बी I T में से। ई बी I T क्या होता है? Earning before interest and taxation, ठीक है। वेर एज यहाँ पे टैक्स का अमाउंट क्या होगा? रिड्यूस होगा। टैक्स कितने पे लगा है? दस परसेंट ऑफ फाइव लाख, मतलब फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। उसके बाद अर्निंग बिफोर टैक्स, मतलब अब इंटरेस्ट तो निकल चुका है, अब जो होगी वो अर्निंग बिफोर टैक्सेशन होगी। तो यहाँ कितनी निकल के आ रही है? छह लाख रुपए, इधर निकल के आ रही है पांच लाख पचास हजार रुपए, क्योंकि इंटरेस्ट का अमाउंट माइनस कर दिया है हमने। अब हम टैक्सेशन की बात करें तो टैक्स इस पे लग रहा है फिफ्टी परसेंट, तो छह लाख का फिफ्टी परसेंट क्या होगा? तीन लाख होगा। इसका फिफ्टी परसेंट क्या होगा? Two point seven five zero zero. Earning after taxation मतलब टैक्स का अमाउंट भी रिड्यूस कर देंगे हम ईबी वाली ईबीटी में से, तो this minus this is equal to this. तो छह लाख में से तीन लाख माइनस किए कितना आया? तीन लाख रुपए। पांच लाख पचास हजार में से माइनस किए दो लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो कितना आया? दो लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड। अब नंबर ऑफ शेयर्स कितने थे हमारे, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे हमारे नंबर ऑफ शेयर्स इंक्रीज हो गए हैं। रीजन बीइंग ये वाला कौन सा प्लान था जिसमें हम इक्विटी इशू करने वाले थे एडिशनल पांच हजार की, राइट। तो यहाँ पे पांच हजार नई वाली इक्विटी, दस हजार पुरानी वाली इक्विटी, दोनों को कंबाइन करके कितनी इक्विटी बनी टोटल वन फिफ्टीन थाउजेंड, ठीक है। वेयर एज यहाँ पे हम डिबेंचर्स इशू कर रहे हैं तो नई इक्विटी की तो बात ही नहीं आती, ऑब्वियसली यहाँ पे तो इक्विटी इशू कर ही नहीं रहे हम, यहाँ पे डिबेंचर्स इशू करने के बारे में बात कर रहे हैं, तो नई इक्विटी की बात ही नहीं आती। पुरानी इक्विटी कितनी थी? दस हजार की थी, तो दस हजार इक्विटी। अब अर्निंग पर शेयर अगर हमने निकालना है, मतलब अर्निंग पर शेयर फॉर कि दिस अपॉन दिस कर देंगे तो हम अर्निंग पर शेयर निकल जाएगा कि हर शेयर के ऊपर कितना रिटर्न हम वो कर रहे हैं। तो यहाँ पे बीस आ रहा है जबकि यहाँ पे ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव आ रहा है। तो ज़्यादा बेहतरीन क्या हुआ?
Earning per share is basically the कमाई which the share holder is getting, तो उसको कितना मिलेगा, ज़्यादा किस में मिलेगा, इस वाले में मिलेगा ना। तो अगर हम डिबेंचर्स इशू करते हैं तो एक इंसान की कमाई ज़्यादा होगी इस वाले केस में, और हमें क्वेश्चन में साफ साफ लिखा होता है कि ये बताना है कौन से वाले केस में कमाई ज़्यादा होगी इक्विटी शेयर होल्डर्स की। तो we will choose plan number two जिसमें हम डिबेंचर्स इशू कर रहे हैं टेन परसेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगर समझ में नहीं आया तो ये वाला पूरा कॉन्सेप्ट जाके वीडियो में देखना, अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलो इसी बात पे मैं आपको बता दूं कि सैम्पल पेपर यहाँ पे ख़त्म होता है। अब हमें पता चल गया है कि सीबीएसई अपना पेपर कैसे देने वाला है, तो हमें उसी के अकॉर्डिंग पढ़ाई शुरू करनी है। मैं आपको ऑलरेडी वन शॉट करवा रही हूँ हर चैप्टर का, ऑलरेडी आपको एनसीईआरटी सॉल्यूशन दे रही हूँ हर चैप्टर का। बहुत ही जल्द मैं लाइव सेशंस लेने लग जाऊंगी and at the same time कुछ क्वेश्चन आपको डेली बेसिस पे दूंगी लिखने के लिए, बट उसके लिए I want response from you people. आप लोग ना पेपर के बस थोड़े दिन पहले ही फटाफट फटाफट मैम ये चाहिए वो चाहिए वो चाहिए वो चाहिए करते हैं। जब हम आपके लिए एफर्ट्स लगा रहे हैं उसी टाइम थोड़े से एफर्ट्स लगा लो ना, मुझे बताओ तुम्हें अभी नेक्स्ट क्या चाहिए तो मैं उसी के अकॉर्डिंग प्लान करूंगी। सो जो भी तुम्हारी डिमांड्स होती हैं कमेंट सेक्शन में लिख दिया करो, डाउट्स अपने सारे कमेंट सेक्शन में लिखोगे। इसके बाद तुम्हें कौन सा वीडियो चाहिए वो भी तुम रिक्वेस्ट कर सकते हो कॉमेंट सेक्शन में। विद that तो मैं बता दूं कि Magnet Brains पे अब हर कुछ अवेलेबल है, तो आप जाके आराम से इजीली चेक कर सकते हैं हर एक वीडियो को। इसी के साथ all the very best, term two को रॉक करना है हमें दोबारा से, ठीक है। Thank you so much for watching this video.